Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है यह है compound interest Part - 2 यानी चक्रवृद्धि ब्याज भाग 2। देखिए, जहां तक इसमें इस वीडियो के सवाल है तो इस वीडियो में मैं क्वेश्चंस अब कवर करूंगा। क्वेश्चंस हम देखेंगे। देखिए, इस क्वेश्चंस को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे होते हैं और मैंने सारे तरीके जो है वो पिछले वीडियो में मैंने कवर करके रखा था पार्ट 1 वीडियो में। तो मैंने थोड़ा स्पीड स्लो भी रखा था क्योंकि जब मैं कॉन्सेप्ट सिखा रहा था तो मैं काफी धीरे-धीरे आपको सारी चीजें बता रहा था। अब इस वीडियो में थोड़ा सा मैं स्पीड बढ़ाऊंगा, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चंस होते हैं जो लेटेस्ट पैटर्न में आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, जिसमें कि हम 5 मंथली वाले क्वेश्चंस भी देखेंगे, ठीक है, सारे तमाम तरीके के क्वेश्चंस हम देखेंगे जो आपके लेटेस्ट एग्जाम के पैटर्न में क्वेश्चंस आ रहे हैं उसको कैसे हल करना है, ठीक है। तो मेथड 1 जिसमें कि हमने गोल्डन रेशियो के बारे में देखा था, मेथड 2 जिसमें कि हमने रेशियो अप्रोच देखा था, मेथड 3 जिसमें कि हमने सक्सेसिव परसेंटेज चेंज देखा था। तो सारे मेथड से आप भी खुद मेरे साथ यहां पर जब मैं सॉल्व कर रहा हूं तो सोचिए कि कौन सा मेथड सबसे बेस्ट होगा। कभी-कभी मेथड 1 आपको ज्यादा तेजी से आंसर देता है, कभी-कभी मेथड 2, कभी-कभी मेथड 3, कभी-कभी दो मेथड से भी सवाल हल हो जाते हैं। तो ये आपकी खूबी होगी कि आप कितने अच्छे से इसको इंटरप्रेट कर पाए कि हम कौन से मेथड को यूज करें किस सवाल में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और सारे क्वेश्चंस देखते हैं एक एक करके। थोड़ा सा मैं यहां पर स्पीड बढ़ाऊंगा क्योंकि अब हम यहां पर क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जो चीजें कॉन्सेप्ट मैंने समझाई थी उसको यहां पर हम अप्लाई करेंगे। तो लेट्स बिगिन टुडेस क्लास। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां पे दिया हुआ है, what is the compound interest on sum of 8100 for one one by four years at 8% per annum compounded 5 monthly nearest to 1 rupees। 8100 रुपए की राशि पर एक, एक बटे पांच यानी एक सही एक बटे चार वर्ष के लिए आपको 8% ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना देना होगा, 5 माही संयोजित अगर किया जा रहा है, 1 रुपए तक जो है संयोजित है, ठीक है। अब देखिए, इस सवाल को सॉल्व करने के पहले आप खुद सोचिए कि यहां पर सबसे बेस्ट तरीका क्या हो सकता है। देखिए, सबसे पहले तो आपको यहां पर रेट निकालना होगा जो हमारे फॉर्मूले में लगता है, और टाइम निकालना होगा यानी एन नंबर ऑफ टर्म्स, कितने पदों में ये कैलकुलेट हो रहा है ये आपको निकालना होगा। देखिए, सबसे पहली बात, 5 मंथली है, 5 मंथली है, तो रेट आपका जो होगा वो एक्चुअली 8% नहीं होगा, क्योंकि 8% जो है ये पर एनम का है, ये आपका प्रति वर्ष का है, प्रति वर्ष का है। और जब हम हर 5-5 महीने में जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो 5-5 महीने का मतलब हो गया अब ब्याज जो है आपका 5/12, इतना ब्याज आपका लगेगा, ठीक। क्योंकि ये 12 वर्ष 12 महीने का है ये ब्याज, तो 5 महीने का ब्याज है ना, इसमें 5/12 आपको मल्टीप्लाई करना होगा। एन जो होता है, जैसे ही आपने देखा यहां पर एक सही 4/5, मतलब कि कितना है, 5/4 है, साल है। तो अब जो फैक्टर आप यहां पे मल्टीप्लाई करते हैं रेट में, इसका रिवर्स फैक्टर आपको यहां पे मल्टीप्लाई करना होता है, यानी 12/5 यहां पे मल्टीप्लाई कर दोगे। सीधी सीधी सिंपल सी बात है, ठीक है। तो 4 से काटोगे यहां पर 3 आएगा, ये 5 5 कट गया, मतलब 3 टर्म में यानी 5 महीना 5 महीना 5 महीना ऐसे 3 बार होंगे। आप खुद ही देखिए यहां पर जब एक साल बोल रहा है मतलब बारह हो गया, एक चौथाई मतलब तीन महीने और, मतलब टोटल पंद्रह महीने, और तीन टर्म जब पांच पांच महीने के तीन टर्म करोगे तो पंद्रह महीने ही तो हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसको कॉन्सेप्चुअली समझ सकते हैं। अब देखिए इसको यदि मैं कैलकुलेट करूं, चार से काटोगे दो बार कटेगा, ये तीन बार कटेगा, मतलब कि दस बटा तीन प्रतिशत। अब यहां से आपको जो मेथड पसंद आया उससे आप यहां से आपका compound interest कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि अगर सक्सेसिव परसेंटेज चेंज की बात करें तो रेट ऑफ interest जो ओवरऑल लगेगा, यानी compound interest का प्रतिशत की अगर मैं बात करूं तो आप यहां पे सक्सेसिव परसेंटेज चेंज निकाल सकते हैं। तो सीआई का परसेंटेज वैल्यू यदि आप निकालें तो सबसे बेस्ट तरीका होगा। दस बटा तीन, दस बटा तीन, दस बटा तीन, तीन बार जोड़ोगे तो यहां पर दस प्रतिशत आएगा, टेन परसेंट प्लस सौ नीचे आता है और मल्टीप्लीकेशन में इसको आपको दो दो बार मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करना पड़ता है, यानी दस बटे तीन का स्क्वायर, दस बटे तीन का स्क्वायर कर दोगे तो यहां पर सौ बटा नौ हो जाएगा, यानी hundred by nine, hundred by nine में, और ये तीन बार होता है तो यहां से इसको थ्री टाइम्स हमने मल्टीप्लाई कर दिया। प्लस लास्ट में एक बार आपको इसका क्यूब लेना होगा तो एक हजार डिवाइडेड बाय नौ, तीन का क्यूब करोगे तो यहां पर ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। और यहां पर अब दस हजार से इसको बांटना भी होता है तो दस हजार से इसको बांट भी देते हैं, ठीक, दस हजार से इसको बांट भी देते हैं। तो अब ओवरऑल यदि हम देखें तो वैल्यू कितना आ रहा है, इसका कैलकुलेशन यदि हम करें, ये परसेंटेज यहां पर भी है, परसेंटेज यहां पर भी, ठीक है, सौ से सौ कट जाएगा, एक तिहाई हो गया, मतलब दस प्लस एक तिहाई हो जाएगा यहाँ पे, प्लस एक हजार यहां पे भी कटेगा, एक हजार यहां पे भी कटेगा, एक जीरो बच गया, मतलब एक बटा दो सौ सत्तर यहां पर बचा हुआ है। अब देखिए कैलकुलेशन को कितने आसानी से आप कर सकते हैं, ये कला आपके ऊपर भी है। ये दस प्रतिशत इतना पूरा परसेंटेज है और यहां पर आप देख पा रहे हैं ये जो वैल्यू है ये एक इक्यासी सौ यानी एटी वन हंड्रेड, कहीं ना कहीं दो सौ सत्तर को पूरी तरह से काट देगा। अब देखिए इतना परसेंटेज वैल्यू हमें निकालना है, इतना परसेंटेज वैल्यू निकालना है, किसका इतना परसेंटेज वैल्यू निकालना है, तो इस वैल्यू का, क्योंकि compound interest जो है इतना परसेंटेज होता है किसका, प्रिंसिपल का। तो मैं डायरेक्टली इसका परसेंटेज निकाल लेता हूं इसका। तो अब देखिए जब इसका परसेंटेज ही निकालना है तो परसेंटेज का मतलब क्या होता है, परसेंटेज का मतलब होता है बटा में सौ, मतलब इसमें आपको मल्टीप्लाई क्या करना है एटी वन हंड्रेड। तो कहीं ना कहीं ये जो परसेंटेज वाला वैल्यू है, ये जो दो जीरोस है और ये परसेंटेज कट जाएगा। इक्यासी को अगर मैं अंदर लेकर आऊं तो इक्यासी इससे मल्टीप्लाई होगा आठ सौ दस, इक्यासी इस तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो सत्ताईस आएगा, प्लस यहां से जब मल्टीप्लाई होगा तो यहां पर ये तीन गुना होगा और नीचे दस बच जाएगा, मतलब दशमलव तीन आएगा। बताइए कैलकुलेशन कहीं से डिफिकल्ट आपको लग रहा है यहाँ पे? इतनी आसान सी बात है कि यहां पर eight thirty seven point three जो है इतना वैल्यू आएगा, eight thirty seven point three approximately. कहीं से भी कैलकुलेशन जो है वो डिफिकल्ट नहीं है अगर आप सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के इस फॉर्मूले को समझते हैं, जो कि मैंने पिछले वीडियो में कवर किया है, और इतना परसेंटेज आप निकाल सकते हैं। और मैंने देखा कि यहां पर जो वैल्यू है वो परसेंटेज किसका है, तो प्रिंसिपल का है। जब दो सौ सत्तर दिया, यहां तीन दिया हुआ है, तो दो सौ सत्तर और तीन दोनों के दोनों इक्यावन हंड्रेड को काट देंगे। तो पूरा कैलकुलेशन करने की गलती मत करना, डायरेक्टली इसका परसेंटेज वैल्यू निकालकर एट थर्टी सेवन आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं समझ सकता हूं कि अब आपको समझ में आने लगा होगा ये फाइव मंथली वाले क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम में आते हैं, जो हमको परेशान करते हैं, ये अब आपको कैसे सॉल्व करना है आपको अच्छे से समझ में आने लगा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर दिया हुआ है। अब एक बार और मैंने यहां पे फाइव मंथली लिया हुआ है सवाल, अब आप खुद ही इसको सॉल्व करके बताइए इसका उत्तर क्या होगा। मेरे सॉल्व करने के पहले आपसे ये सवाल अच्छे से सॉल्व हो जाना चाहिए। चलिए आइए समझते हैं यहां पर कैसे इसको सॉल्व किया जाए। जैसे आपने देखा पंद्रह परसेंट पर एनम बोल रहा है और compound interest इतने पर निकालना है आपको नियरेस्ट टू वन रुपीज, तो एट वन नाइन टू पे एक, एक सही एक चौथाई वर्ष यानी पंद्रह महीने की बात हो रही है, यानी फिर से एन कितना होगा, थ्री हो जाएगा। तो सबसे पहला काम है कि रेट निकालें। अगर पंद्रह परसेंट बोला था तो पंद्रह परसेंट आपके बारह महीने का ब्याज था, लेकिन यहाँ पांच महीने में कैलकुलेट हो रहा है तो मल्टीप्लाइड बाय पांच बटे बारह करना ना भूलिए। ठीक, पहला स्टेप। टाइम की यदि मैं बात करूं तो टाइम हमारा है इतना, यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स जो होता है वो टाइम में इस फैक्टर को आपको उल्टा मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो ये है आपका पांच बटे चार, इसमें आपको क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बारह बटे पांच। जो चीज आपने रेट में मल्टीप्लाई किया उसको उल्टा करके आपको टाइम में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नंबर ऑफ टर्म्स निकालने के लिए। ठीक, इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद आप चार से काटोगे तो तीन बार, पांच से काटोगे यहां पर एन थ्री बार आ गया। ठीक, अगर मैं इसे तीन से काटूं तो यहां पर पांच आ रहे हैं, यहां पे चार आएगा, मतलब कि पच्चीस बटे चार प्रतिशत। ठीक है, ट्वेंटी फाइव बाय फोर परसेंटेज। अब देखिए कैलकुलेशन यहां पर थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन हम कोशिश करेंगे यहां पर कैलकुलेशन को मिनिमाइज करें। ये ट्वेंटी फाइव बाय फोर परसेंटेज का मतलब क्या है, इसको समझिए। ट्वेंटी फाइव बाय फोर परसेंटेज का मतलब कितना होता है, रेट ऑफ interest जो आपको दिया हुआ है ये आपका सिक्सटीन पॉइंट यानी कि सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट दिया हुआ है, और सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंटेज का मतलब बच्चा बच्चा जानता ही होता है एक बटे सोलह। गोल्डन रेशियो क्या होता है, तीन वर्ष का गोल्डन रेशियो क्या होता है, ये होता है three is to three is to one, three is to three is to one होता है। मतलब कि आपको करना क्या है यहां पर, आपको एक बार इसका six point two five percent निकालना है, इस वैल्यू का six point two five percent निकालिए, तीन से गुणा करिए, फिर उसका six point two five percent निकालिए, तीन से गुणा करिए, उसका six point two five percent निकालिए, एक से गुणा करिए, तीनों को जोड़ दीजिए। तीन वर्ष का गोल्डन रेशियो क्या होता है, three is to three is to one, तो three is to three is to one मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो तीन में क्या मल्टीप्लाई करना है, तीन में मल्टीप्लाई करना है एक सौ, एक बटे सोलह भाग, क्योंकि six point two five percent आप निकालोगे इसका तो एक बटे सोलह भाग इसका कितना होता है, पांच बार जाएगा ये, पांच के बाद आपका उन्नीस आ रहा है तो एक बार जाएगा, फिर बत्तीस आ रहा है, पांच सौ बारह हो गया। इसका एक बटा सोलह यानी अब इसका six point two five percent अब जाएगा दूसरे वाले में। तो ये तो आपका सिंपल interest होता है, आगे का value C I minus S I का देता है और पूरा का पूरा वैल्यू आपका compound interest का देता है। ये सारी चीजें हमने देखा हुआ है पिछले वीडियो में गोल्डन रेशियो में। इसका एक बटा सोलह भाग निकालोगे तो तीन बार जाएगा अड़तालीस से, अड़तालीस के बाद बत्तीस आया, बत्तीस यानी दो बार। इसका एक बटे सोलह भाग, फिर से इसका एक बटे सोलह भाग निकालोगे तो दो आएगा, यानी इसमें दो मैंने लिख दिया। अब देखिए टोटल कितना हो गया, ये आपका हो जाएगा पंद्रह सौ छत्तीस, यहां से आपका आएगा 96 और वहां से आपका आ जाएगा दो। तीनों को जोड़ देंगे, बारह प्लस दो कितना होता है, बारह प्लस दो चौदह होता है। फिर यहां पर तेरह आ गया, फिर यहाँ पे वन सिक्स थ्री फोर आ गया टोटल वैल्यू वन सिक्स थ्री फोर आपको ऑप्शन में दिख रहा है। बताइए भाई कितना टाइम लगेगा आपको सॉल्व करने के लिए। अगर आप गोल्डन रेशियो नहीं जानते हैं तो आप इसको दूसरे किसी मेथड से सॉल्व करने जाएंगे, ठीक है। सिक्स पॉइंट टू फाइव का अगर आप सक्सेसिव परसेंट निकालेंगे काफी कैलकुलेटिव हो जाएगा, क्योंकि सिक्स पॉइंट टू फाइव को दो बार मल्टीप्लाई करना और तीन बार मल्टीप्लाई करने में काफी टाइम आपका वेस्ट होगा। लेकिन अगर आपको गोल्डन रेशियो पता है और आपने देख लिया कि सोलह से फ्रेंडली नंबर है, सोलह से पूरी तरह से काटता है, तो मैंने एक बटे सोलह भाग किया जो कि इसका सिंपल interest है एक साल का, तो पहले वाले में तीन वाले में सिंपल interest निकलता है। इसका भी आपको एक बटे सोलह भाग निकालना होगा थर्टी टू, इसका भी एक बटे सोलह निकालना होगा तीन, तो three two three two one जो कि गोल्डन रेशियो होता है तीन वर्षों का, इसके जरिए हम इसको सॉल्व कर रहे हैं मेथड नंबर वन से। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the compound interest on twelve thousand in two five two five is to eight, यानी two five by eight years in eight percent per annum compounded annually. तो आपको यहां पर दिया हुआ है कि बारह हजार रुपए पर की राशि पर अगर प्रतिवर्ष हम यहां पर आठ प्रतिशत ब्याज की दर से दें चक्रवृद्धि ब्याज, तो चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, यहां पर समय लिखना भूल गया है, ठीक है, तो यहां पर समय जो है वो आपका दो सही पांच बटे आठ वर्षों में आपको निकालना है। हिंदी में थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, यहां पे मैं करेक्ट कर लेता हूं, ठीक। अब देखिए ये सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, आप खुद ही सोचिए कि कौन सा सबसे बढ़िया तरीका होगा। जैसे ही आप देख रहे हैं पहला वर्ष तो पूरा कंप्लीट हुआ, तो पहले वर्ष में आठ परसेंटेज ठीक है, दूसरा वर्ष भी पूरा हुआ तो दूसरे वर्ष में आठ परसेंटेज ठीक है, क्या तीसरा वर्ष पूरा हुआ? आपका जवाब होगा नहीं पूरा हुआ। तो तीसरे वर्ष में टाइम कितना लगा, पांच बटे आठ, लेकिन आठ प्रतिशत तो पूरे के पूरे बारह महीने का है, तो अगर आप यहां पर पांच बटे आठ टाइम ही लगा रहे हो तो पूरा का पूरा बारह आठ परसेंटेज आप कैसे लगा सकते हैं, आपको केवल पांच बटे आठ भाग लगाना होगा। यानी थर्ड वाले टर्म का जो रेट ऑफ interest होगा वो हो जाएगा फाइव परसेंटेज। तो अब आप खुद ही यहां से बताइए, सबसे बढ़िया तरीका आपका है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का, कि पहले वाले वर्ष में यानी फर्स्ट टर्म में आठ परसेंट, दूसरे टर्म में आठ परसेंट और तीसरे टर्म में आपका केवल पांच परसेंटेज लगेगा। तो सक्सेसिव परसेंटेज लगाइए। चलिए अब मैं परसेंटेज नेट का फॉर्मूला एक बार यहाँ लिख लेता हूं, क्योंकि अगर हो सकता है आप भूल गए हो तो मैं यहाँ लिख लेता हूं, लेकिन आपको इसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है एग्जाम में, डायरेक्टली आपको रिजल्ट यूज करना है। तो एक बार आप अगर भूल गए हैं, x plus y plus z plus x y plus y z plus z x, ठीक है, बटा सौ plus x y z divided by दस हजार। इस फॉर्मूले को तो आप याद रख लीजिए, क्योंकि ये फॉर्मूला आपको दिमाग से अगर आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं इस चीज को, तो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए कैलकुलेशन करना, ठीक है। तो ये फॉर्मूला मैंने एक बार लिख लिया, हालांकि ये आपको एग्जाम में लिखना नहीं है, आपको डायरेक्टली क्या लिखना है, और ये समझ के चलिए कि आपको ये भी नहीं लिखना है एग्जाम में, आपको बस एग्जाम में डायरेक्टली परसेंटेज नेट निकालना है। और ये होता है भाई आठ प्लस आठ सोलह प्लस पांच, आठ प्लस आठ सोलह प्लस पांच इक्कीस परसेंट, ट्वेंटी वन परसेंट, ठीक, प्लस आठ इंटू आठ सिक्सटी फोर हो जाएगा, आठ इंटू पांच चालीस, आठ इंटू पांच चालीस, मतलब टोटल अस्सी बटा सौ हो गया। मतलब कुल मिला के ये वन फोर्टी फोर हो जाएगा ऊपर न्यूमरेटर में, ठीक है, वन फोर्टी फोर इतना परसेंटेज। प्लस आखिरी वाले वैल्यू में आठ इंटू आठ इंटू पांच होगा, तो आठ मल्टीप्लाइड बाय आठ मल्टीप्लाइड बाय पांच बटे दस हजार आ जाता है नीचे, ठीक। एक जीरो को एक पांच और यहां से एक दो काटेगा, मतलब ये बत्तीस बन जाएगा। तो टोटल यदि हम देखें तो यहां से आपका ट्वेंटी वन परसेंटेज आ रहा है, यहां से आपका one point four four percentage आ रहा है, और यहां बत्तीस है लेकिन यहां शून्य के तीन तीन है तो zero point zero three two आ जाएगा। तीनों को जोड़ दूं तो यहां से दो, यहां पे सात, यहां पे चार, यहां पे दो और दो, मतलब आपको जो है ना परसेंटेज कितना निकालना है, बाईस दशमलव चार सात दो प्रतिशत बस निकालना है। इतना परसेंटेज निकालिए, आपका क्वेश्चन खत्म है। किसका निकालना है तो बारह हजार का निकालना है। अब देखिए बारह हजार यहां से आप ऑप्शन से ये जरिए आप पूरा कैलकुलेशन करें बगैर भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि मुझे बारह हजार का इतना परसेंटेज निकालना है, तो परसेंटेज और दो जीरोस कट जाएंगे। अब एक डेसिमल जो है इस डेसिमल, एक जीरो जो है इस डेसिमल को राइट साइड शिफ्ट कर देगा, तो यहां पर जो डेसिमल था वो यहां शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर। अब बारह मल्टीप्लाइड बाय इतना करोगे तो चार आना चाहिए लास्ट में, तो यही वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक। फिर भी कैलकुलेट करना चाहते हो तो यहां से बारह को इससे मल्टीप्लाई कर लो, कितना आ जाएगा, तो यहां बारह से मल्टीप्लाई करोगे चौबीस, चौरासी प्लस दो करोगे एटी सिक्स आएगा, फोर्टी एट प्लस एट यानी फिफ्टी सिक्स, ठीक, twenty four plus five twenty nine, फिर twenty four plus two twenty six, two six nine six point six four. लेकिन क्या आवश्यकता है, जब हमने ये देख लिया कि आखिर में दो डेसिमल आने हैं और लास्ट में एक बारह में और ये दो और दो को मल्टीप्लाई करने पर चार आता है, तो एक ही ऑप्शन तो है ना जो ऐसा बता रहा है, तो पूरा कैलकुलेशन करने की क्या आवश्यकता है, डायरेक्टली आप इसको मार्क कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब देखिए इस सवाल को आप खुद से सॉल्व करके देखिए, सिमिलर पैटर्न का सवाल है। यहां पर देखिए दो सही पांच बटे सात वर्ष दिया है, चौदह परसेंट दिया हुआ है। सबसे अच्छी बात यहां पर है कि दस हजार है, तो दस हजार जैसे ही देखते हो तो ये सबसे फ्रेंडली होता है आपके लिए कैलकुलेशन के लिए। सक्सेसिव परसेंट चेंज में जो परसेंटेज आया उसको बस आपको शिफ्ट करना होगा डेसिमल को। तो जैसे ही देखा कि दो चार पांच बटे सात वर्ष हो रहा है, तो पहले वर्ष का पूरा का पूरा चौदह परसेंट लगेगा कि नहीं लगेगा, दूसरे वर्ष का पूरा का पूरा चौदह परसेंट लगेगा कि नहीं लगेगा। लेकिन तीसरे वर्ष की यदि मैं बात करूं तो तीसरा वर्ष पूरा हुआ कहां, तीसरे वर्ष के तो आधे में हम रुक गए, मतलब यहां पर जो परसेंट लगेगा वो चौदह परसेंटेज का पांच बटे सात लगेगा। सात से काटोगे तो यहां पर दस परसेंटेज, मतलब यहां पर जो तीसरा वर्ष है उसमें आपको ध्यान रखना है कि दस परसेंट लगेगा, पहले वाले और दूसरे वर्ष में चौदह चौदह परसेंटेज लगेगा, ठीक। बस अब यहां से आपको डायरेक्टली मेंटली कैलकुलेट करना है, माइंड में कैलकुलेट करना है कि यहां पर सक्सेसिव परसेंट चेंज का फॉर्मूला आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। मतलब आप डायरेक्टली परसेंटेज नेट जब लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, चौदह प्लस चौदह प्लस दस, मेंटली कैलकुलेट करिए, fourteen plus fourteen twenty eight plus ten करोगे तो थर्टी एट आएगा, ठीक।
प्लस यहां से जब इसको कैलकुलेट करेंगे फोर्टीन फोर्टीन से वन नाइनटी सिक्स होता है, प्लस फोर्टीन इंटू टेन भी एक सौ चालीस, ये वाला फोर्टीन इंटू टेन भी एक सौ चालीस, मतलब टोटल दो सौ अस्सी, और बटे में यहां पर कितना आता है, सौ आता है, तो यहां पे हंड्रेड डिवाइड कर लेते हैं, और ऊपर अब आ जाएगा fourteen into fourteen into ten divided by दस हजार। तो ये सारी चीजें जो है आपके माइंड में कैलकुलेट आपको करना आना चाहिए। तो देखिए एक वन नाइनटी सिक्स प्लस इतना जोड़ने पर कितना होता है, यदि आप देखें दो सौ होता तो पूरा का पूरा चार सौ अस्सी हो जाना था, लेकिन चार सौ अस्सी में चार कम है तो यहां पर फोर सेवेंटी सिक्स वैल्यू आएगा। क्या आएगा, फोर सेवेंटी सिक्स, ठीक है। और ये वन नाइनटी सिक्स है, यहां से इसको कैलकुलेट करेंगे तो एक जीरो एक जीरो को काट देगा, मतलब ये थर्टी एट तो पूरा ठीक है, फोर पॉइंट सेवन सिक्स यहाँ पे आएगा। और यहां से जो वैल्यू आ रहा है वो वन नाइनटी सिक्स है, लेकिन क्योंकि तीन डेसिमल है तो तीन डेसिमल लगाना जरूरी है, तो जीरो पॉइंट वन नाइन सिक्स आ जाएगा यहां से। इसको जब जोड़ते हैं तो छह यहां पर, यहां पंद्रह आएगा, ये बन जाएगा आपका नौ, दशमलव में यहां बयालीस आ रहा है, फोर्टी टू। अब इतना परसेंटेज आपको किसका निकालना है, आपका जवाब है दस हजार पे लगाना है, तो दस हजार पे निकालना इतना आसान बात है क्योंकि यहां से प्रतिशत आपका दो जीरोस को काट देगा, दस हजार होगा ना, ठीक है, प्रतिशत जो है आपके दो जीरोस को काट देगा और बचे हुए दो जीरो जो है इस डेसिमल को उठा के यहां से हटा के यहां पर लगा देंगे। तो फोर टू नाइन फाइव वाला जो ऑप्शन है, four two nine five, four two nine five के नियरेस्ट जो है वो ये है, क्योंकि दशमलव के एक रुपया निकटतम तक आपको चाहिए तो ये दशमलव छह जो है वो उसको एक बना देगा, यानी कि फोर टू नाइन सिक्स हो जाएगा वैल्यू। तो दस हजार वाला जो क्वेश्चन होता है, यानी जिसमें आपका प्रिंसिपल दस हजार होता है, वहां पे सक्सेसिव परसेंटेज चेंज से बस इतना सा कैलकुलेशन आप जितने तेजी से कर सकते हैं, एग्जाम में सवाल उतने तेजी से बन जाएगा, ठीक है। चलिए, आशा करता हूं आपको ये मेथड पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें और साथ ही साथ लाइक बटन दबा दें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा जो मोटिवेशन है हाई रहता है कि हम आपको और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करें फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अगला सवाल दिया हुआ है कि दो हजार रुपए जो है वो इतना बन जाता है दो वर्षों में, तो आपको बताना है रेट ऑफ interest क्या है। यदि दो हजार जो है इतना बन गया है इतने वर्षों में, यानी दो वर्षों में, तो आपको बताना है ब्याज की दर क्या है। देखिए यहां से सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं। आप यहां पर रेशियो अप्रोच भी लगा सकते हैं, रेशियो से भी बन सकता है, यहां पर आप, अ, परसेंटेज, सक्सेसिव परसेंटेज से भी बैक कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए आइए सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। प्रिंसिपल यहां पे लिख लेते हैं, अमाउंट यहां पे लिख लेते हैं दो हजार यहां पर, ठीक, और यहां पर आपका two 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 six point zero five, ठीक। रेशियो अप्रोच से कोशिश करते हैं। अगर रेशियो अप्रोच है तो ये दोनों जो है दो वर्षों में कहीं ना कहीं परफेक्ट स्क्वायर बन जाते हैं, यानी कि पूर्ण वर्ग बन जाते हैं दो वर्षों में। तो यदि मैं इसमें देखूं क्या ये पूर्ण वर्ग बन रहा है, तो आपका जवाब होगा पूर्ण वर्ग तो नहीं बन रहा है। तो इसको मैं क्या करूंगा, बीस से काटूंगा तो यह सौ बन जाएगा। इसको यदि बीस से काटे तो ये दशमलव यहां से उठ के इधर आ जाएगा दो, और इसको पूरा अगर काटे एक सौ ग्यारह, फिर यहां पर आपका आ जाएगा दशमलव तीन जीरो टू फाइव आएगा, ठीक। मतलब जो वैल्यू है वो यहां से वन वन यानी कि वन ग्यारह, मतलब कि आप यहां पर ग्यारह दशमलव तीन शून्य दो पांच इतना प्रतिशत आप ज्यादा दे रहे हैं। अब आप खुद ही बताइए कि यहां से आपने जो परसेंटेज दिया interest, वो परसेंटेज कितना है, इलेवन पॉइंट, ठीक है, थ्री जीरो टू फाइव परसेंटेज आपने यहां से interest दिया, दिया कि नहीं दिया? अब आप खुद ही बताइए कि ये वैल्यू कहां से आ सकता है, कैसे आ सकता है? क्या यहां पर अगर पांच परसेंटेज आपका ब्याज होता तो ये वैल्यू आता? नहीं आता, क्योंकि सक्सेसिव परसेंटेज चेंज लगाते तो दस दशमलव दो पांच प्रतिशत आता, जो कि इससे थोड़ा सा ज्यादा है। यदि आप छह परसेंटेज देते ब्याज तो यहां पर छह परसेंट सक्सेसिव लगाओगे तो बारह दशमलव तीन छह प्रतिशत आता। लेकिन आप यहां पर जो ब्याज दे रहे हैं वो कितना है, ग्यारह दशमलव three eleven point three zero two five percentage है। मतलब वैल्यू या तो ये होगा या तो ये होगा। अब जैसे ही मैं इस चीज को देखता हूं पूरी तरह से, तो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले में आप ध्यान रखिए ऐसा होता है x plus y plus x y by hundred. आप कितने तेजी से इस चीज को मेंटली समझ सकते हैं ये आपके ऊपर है। आंसर इसका जो है वो सी वाला ऑप्शन होगा, क्योंकि 5.5 प्लस 5.5 करोगे तो यहां 11 आएगा, प्लस 5.5 इंटू 5.5 जब करने जाओगे तो 5.5 यानी 55 का स्क्वायर क्या होता है, 55 का स्क्वायर होता है यहाँ 25 लिखना और 5 में 6 मल्टीप्लाई करना 30, और यहाँ पर दशमलव लगा देना क्योंकि 5.5 था, बटे में 100 कर देना क्योंकि ये सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का ही फॉर्मूला है, और ये जो वैल्यू है ये इसके जैसा ही है। तो एग्जैक्टली 5.5 परसेंटेज जो है ये आपका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? तो देखिए यहां पर सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं। हम यहां पर रेशियो से स्टार्ट किए, फिर हम वापस यहां पर देखें कि इतना परसेंटेज interest देना है, क्योंकि यहां पर परफेक्ट स्क्वायर बनाना थोड़ा सा टिपिकल हो रहा था, इसलिए हम यहां पर परफेक्ट स्क्वायर वाले अप्रोच से ना लगाकर हम देखें कि इतना परसेंटेज interest देना पड़ रहा है, और इतना परसेंटेज interest जो है वो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले से केवल 5.5 में ही आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। The present worth of 169 due in 2 years at 4% per annum compound interest is, यानी कि दो वर्षों में चार प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक मूलधन जो है इतना हो जाती है, तो इसका वर्तमान मूल्य क्या है ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिए अगर मैं यहां से रेट ऑफ interest की बात करूं, रेट कितना है भाई, चार परसेंटेज है। चार परसेंटेज का मतलब आप सब जानते हैं एक बटा पच्चीस हो जाएगा सौ से बांटने पर। तो प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो होता है ये हो जाता है पच्चीस अनुपात छब्बीस। लेकिन यहां पर जब हम दो वर्षों की बात कर रहे हैं तो यहां स्क्वायर करना अनिवार्य हो जाता है। मतलब कि अगर हम देखें तो हमारा जो अमाउंट है प्रेजेंट वर्थ ऑफ इतना ड्यू इन टू इयर्स है, मतलब ये क्या है, ये दो वर्ष के बाद वाला मूलधन। दो वर्ष के बाद वाला मूलधन का मतलब होता है मिश्रधन। तो हमारा जो मिश्रधन यहां पर हमने निकाला 26 का स्क्वायर, ये जो 26 का स्क्वायर है इसका मान हमें दिया हुआ है 169। मतलब वैल्यू जो है इस, ये जो ये है क्या, ये तो 13 का स्क्वायर है, मतलब हमने इसमें बटे में क्या किया, बटे में चार किया है, तभी तो यहां पर 169 आ रहा है। तो प्रिंसिपल जब निकालना है, वर्तमान मूल्य 25 का स्क्वायर है, तो इसमें भी हमको क्या करना होगा, डिवाइडेड बाय चार करना होगा, यानी 625 जो आ रहा है बटे में चार करने पर जो वैल्यू आएगा वही हमारा मूलधन हो जाएगा। तो अगर इसको सॉल्व करें 156.25, 156.25, C is the correct answer. ठीक, तो ये आपके सवाल का करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये आपको सवाल समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। At what rate of interest per annum will 2304 amount to rupees इतना इन 2 इयर्स। अब देखिए, अब फिर से यहां पर आपका है सवाल जो है ये अब आपके फिर से रेशियो अप्रोच से बहुत तेजी से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल आपका कितना है 2304, रेट, अ, अमाउंट कितना है तो 2500 है। अब आप खुद ही बताइए कि ये किसका स्क्वायर है। इसको देखते साथ समझ में आता है 50 का स्क्वायर है, और इसको देखते साथ बताइए कैलकुलेशन ट्रिक के पहले वीडियो में, यानी इसका जो स्टार्टिंग था मैंने सारे लेक्चर्स में उसमें सबसे बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक में बता के रखा है। 25 में 2 माइनस हो रहा है और 2 का स्क्वायर है, देखते साथ समझ में आता है कि सवाल ये जो है ये आपके 48 का स्क्वायर है, 48 का स्क्वायर है। ठीक, तो अगर ये 48 का स्क्वायर है, आपको यहां पर रेट निकालने को कहा गया, तो ये तो 2 वर्षों का रेशियो, रेट निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, एक साल का रेशियो चाहिए, तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लेंगे, 48 रेशियो 50 आएगा। मतलब कि आपने यहां पर जो interest दिया वो 2 का interest दिया, कितने पर, 58 पर, तो रेट ऑफ interest कितना हो जाएगा, 2 डिवाइडेड बाय 48 मल्टीप्लाइड बाय 100, एक बटा चौबीस आ रहा है, और अगर 4 से काटोगे तो यहाँ 6 आएगा, ये 25 बन जाएगा, तो 4 सही एक बटे छह प्रतिशत जो है हमारे ब्याज की दर हो जाएगी। ठीक है, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा अप्रोच। हम यहाँ पर जो है रेशियो अप्रोच को लगा रहे हैं फटाफट कैलकुलेशन करने के लिए। देखिए सवाल तो विद इन सेकेंड्स हम सॉल्व कर सकते हैं, सवाल को विद इन सेकेंड्स हम सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पेशेंस चाहिए। उस पेशेंस के लिए ही हमने यहाँ पर पिछले वाले वीडियो में सारे मेथड आपको बता के रखे, तो ये भी आप फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं, विद इन सेकेंड्स कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मैंने नंबर्स लिखा है ऐसा क्यों लिखा है, वो मैंने मेथड टू अप्लाई किया जो कि मैंने पिछले वीडियो में कवर करके रखा हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Compound interest for the sum of first year and the second year is this much and this much, what is the rate of interest. एक निश्चित राशि पर पहले और दूसरे वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज जो है वो 100 रुपया और 172 रुपया है, तो आपको बताना है कि ब्याज की दर क्या है। सिंपल सी बात है कि यदि हम यहां पर यह कह रहे हैं कि पहले वर्ष का जो ब्याज है वो 100 रुपया है, दूसरे वर्ष में हमने जो निकाला वो 172 रुपया, तो ये 100 और एक्स्ट्रा 72 आपने निकाला होगा। तो अब आपसे जब रेट ऑफ interest पूछ रहा है तो आप खुद ही बताइए कि एक्स्ट्रा 72 आया तो कैसे आया। ये 100 तो आपका सिंपल interest रहा होगा, क्योंकि पहले साल का जो ब्याज होता है वही आपका ब्याज होता है हर साल सिंपल interest में। ये जो आपका ब्याज आया वो एक्स्ट्रा इस पर लगाने पर आया होगा, तो इसका 72% लगा होगा तभी तो 72 आएगा। मतलब ब्याज की दर कितनी हो गई, 72% हो गई। Clear, 72% is the rate of interest आप यहां पर लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये अगेन मेथड 1 से हो गया। The difference between compound interest and simple interest on 15,000 rupees for 2 years is 10 percentage. तो 15,000 रुपए और 2% ब्याज 2 साल में अगर 10% वार्षिक ब्याज की वजह से आपको साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर ज्ञात करना है। देखिए 10 परसेंटेज, मैं यहां पर आपको फॉर्मूला भी बताऊंगा, <clears throat> फॉर्मूला आप लिखेंगे, लेकिन उसके पहले आप देखिए विदाउट फॉर्मूले कैसे सॉल्व करना है। 10% और 2 वर्ष की बात हो रही है, दस परसेंटेज और दो वर्ष की जब बात हो रही है तो साधारण ब्याज कितना होता है, दस परसेंट दस परसेंट दो साल दोगे तो बीस परसेंट देना पड़ेगा। लेकिन जब compound interest की बात होगी तो compound interest दस परसेंट प्लस दस परसेंट के साथ साथ दस इंटू दस यानी सक्सेसिव परसेंट बटे सौ, ठीक है। मतलब आपको यहां पर जो ब्याज देना होगा वो इक्कीस परसेंट देना होगा। अब सवाल में यही ना पूछ रहा है कि आप मुझे ये बताइए कि इन दोनों में अंतर कितने का है, तो यहां आपको दिख रहा है इक्कीस परसेंट, यहां आपको दिख रहा है बीस परसेंट, तो डिफरेंस कितने का हो गया, वन परसेंट का हुआ कि नहीं हुआ, किसका वन परसेंट, तो आपका जवाब होगा पंद्रह हजार का वन परसेंट। तो दो जीरो यहां से परसेंटेज में कट जाएंगे, डेढ़ सौ रुपया जो है इसका डिफरेंस आ जाएगा, रुपीज वन फिफ्टी, ठीक, वन फिफ्टी जो है डेढ़ सौ रुपया इसका सही जवाब है, ठीक है। ये हो गया आपके सक्सेसिव परसेंटेज चेंज से। कुछ लोग को फॉर्मूला पसंद आता है, मैं आपको फॉर्मूला भी लिखवा देता हूं। तो फॉर्मूला यदि आप जानना चाहते हैं तो आप बड़े-बड़े अक्षरों में लिखना कि केवल टू इयर्स के लिए, only for two years, for two years लिखना, यानी केवल दो वर्षों के लिए, वर्षों के लिए, ठीक है। तीन वर्ष का भी फॉर्मूला मैं लिखाऊंगा, लेकिन जब दो वर्ष की बात हो रही है तो आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि C I minus S I का जो फॉर्मूला होता है ये होता है principal R square divided by दस, सौ का स्क्वायर। ये होता है आपके दो वर्षों का फॉर्मूला। यदि मैं आपसे बात करूं तीन वर्षों का, तो फॉर थ्री इयर्स का भी फॉर्मूला मैं लिखा देता हूं आपको, फॉर थ्री इयर्स का। तीन वर्ष का भी फॉर्मूला बनता है, यानी तीन वर्षों के लिए जब फॉर्मूला अगर सवाल बन गया तीन वर्षों के लिए, यदि आपका सवाल बन गया difference between C I S I का, तो आप सक्सेसिव परसेंटेज चेंज आपके पास है उसको भी आप लगा सकते हैं, लेकिन उसके बिना अगर आप सीखना चाहते हैं तो C I minus S I का फॉर्मूला प्रिंसिपल होता है multiplied by R square bracket में तीन सौ प्लस are और डिवाइडेड बाय सौ का होल क्यूब। क्लियर? ये फॉर्मूले को आप नोट करके रखिए कि दो वर्ष का ये है, तीन वर्ष का ये है, चार वर्ष का फिर चेंज हो जाएगा। सबसे बढ़िया तरीका है सक्सेसिव परसेंट चेंज, यदि आपको पता है तो आपको कोई फॉर्मूले की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्टली सक्सेसिव परसेंट चेंज से compound interest का परसेंटेज, सिंपल interest का परसेंटेज निकालिए और उसे कैलकुलेट कर दीजिए। लेकिन कभी-कभी जो है ये फॉर्मूला जो है आपको फायदा कर लेता है, जैसे कि इस सवाल में भी करेगा। आपको यहाँ C I minus S I निकालने को कहा गया, दो वर्षों में compound interest सिंपल interest का डिफरेंस कहा गया, तो प्रिंसिपल रेट का स्क्वायर डिवाइडेड बाय दस हजार, इतना ही, यानी कि सौ का स्क्वायर, इतना ही आपको करना है, ठीक। तो पंद्रह हजार तो हमारा कितना था, पंद्रह हजार हमारा प्रिंसिपल था, रेट कितना बोला गया, दस बोला गया, तो दस का स्क्वायर कर लेते हैं, नीचे सौ इंटू सौ दो बार आएगा, ठीक है ना, तो ये सौ एक सौ से कट जाएगा, दो जीरो यहां से कट जाएंगे, तो टोटल कितना आ गया, डेढ़ सौ रुपया आ गया। ये भी आपको फटाफट उत्तर दे देता है, फॉर्मूला भी आपको फटाफट उत्तर दे देता है, ठीक।
चलिए आशा करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां से तीन वर्ष के ऊपर सवाल है। On what principle does the difference between compound interest and simple interest for three years at ten percentage is rupees thirty one. किस मूलधन पर तीन वर्ष पर दस प्रतिशत की दर से चक्रवृद्धि साधारण ब्याज का अंतर जो है वो इतना रुपया होगा। तो सिंपल सी बात है, यहां पर उत्तर आपका ये आ जाएगा दस हजार। कैसे मैंने कर लिया बताइए। दस प्रतिशत तीन वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज सीआई कितना होता है थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट और सिंपल interest कितना होता है थर्टी थर्टी परसेंटेज। दोनों का डिफरेंस बताइए कितना हुआ। दोनों का डिफरेंस आप लोग देख पा रहे हैं थ्री पॉइंट वन परसेंटेज, जो कि किसके बराबर दिया हुआ है थर्टी वन रुपया के। मतलब यहां से आपका सौ मल्टीप्लाई हुआ, सौ मल्टीप्लाई हुआ कि नहीं हुआ? तो प्रिंसिपल अपना सौ परसेंट होता है, इसमें भी सौ मल्टीप्लाई करोगे, सॉरी दस मल्टीप्लाई हुआ था इसमें, दस मल्टीप्लाई हुआ था, तो इसमें भी कहीं ना कहीं दस मल्टीप्लाई करोगे तो एक हजार रुपया ही आएगा। तो एक हजार जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। अब फॉर्मूला लगाने की बात है तो फॉर्मूले से भी सीख लीजिए कि सी I S I का जो फॉर्मूला है उससे भी आप इसको कैसे लगाना चाहते हैं वो भी मैं बता देता हूं। C I minus S I जो है होता है प्रिंसिपल इंटू आर स्क्वायर, तीन सौ plus R divided by यहां पर आ जाएगा सौ का होल क्यूब, करेक्ट। अब सिंपल interest यानी compound interest और सिंपल interest के बीच का अंतर कितना दिया, थर्टी वन दिया है कि नहीं, तो यहाँ थर्टी वन लिखोगे। प्रिंसिपल आपका निकालने को कहा गया है, रेट कितना है तो दस है, तो यहां से दस का स्क्वायर होगा, ये आपका तीन सौ दस हो जाएगा और नीचे यहां पर सौ मल्टीप्लाइड बाय सौ मल्टीप्लाइड बाय सौ, तीन बार आता है यहाँ पे। क्लियर है। चलिए बताइए भाई कितना आएगा। एक सौ इस सौ से कट जाएगा, इस थर्टी वन से काटोगे ये दस बार कटेगा, एक दस इससे कट जाएगा, प्रिंसिपल जो है वो बन जाएगा सौ मल्टीप्लाइड बाय दस, दूसरी तरफ भेजोगे तो एक हजार रुपया आ रहा है कि नहीं। तो अगर आप माइंड से कैलकुलेशन कर सकते हैं, चीजों को इंटरप्रेट कर सकते हैं, तो पेन चलाने की आवश्यकता नहीं है। आप मेंटली सोच सकते हैं कि थ्री पॉइंट वन परसेंट डिफरेंस था जिसका दस गुना हो रहा है, तो डायरेक्टली यहां पर सौ परसेंटेज का भी दस गुना होना चाहिए, जो कि एक हजार रुपया हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ? चलिए आगे बढ़ते हैं। The simple interest in three years and compound interest in two years on a certain sum of money is at twelve hundred and eight thirty two rupees and what is the principal. एक निश्चित धनराशि पर तीन वर्ष में साधारण ब्याज और दो वर्ष में जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो बारह सौ रुपए है, आठ और आठ सौ बत्तीस रुपया है, तो मूलधन क्या है। देखिए बहुत सिंपल से तरीके से मैं आपको बताऊंगा। अगर साधारण ब्याज कितना है, साधारण ब्याज बारह सौ रुपए, मतलब पहले वर्ष में, दूसरे वर्ष में और तीसरे वर्ष में, तीनों के तीनों वर्ष में आपने चार सौ रुपया चार सौ रुपया दिया होगा कि नहीं साधारण ब्याज, तभी जाके तो तीन वर्ष का इतना हुआ। लेकिन जब दो वर्षों की बात हो रही है तो दो वर्ष में आपने जो टोटल compound interest दिया वो आठ सौ बत्तीस रुपया दिया, तो आठ सौ तो साधारण ब्याज है, मतलब थर्टी टू रुपया एक्स्ट्रा जो आपने दिया वो second C I minus S I के डिफरेंस से आया होगा। और आप लोग खुद बताइए कि ये होता क्या है। ये होता है पिछले साल का रेट ऑफ interest, मतलब रेट ऑफ interest जो रहा होगा वो जाएगा बत्तीस बटे चार सौ मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड।
मतलब आप यहां पर आठ परसेंटेज जो है ब्याज की दर दे रहे होंगे, रेट ऑफ interest हो जाएगा आठ परसेंटेज। तो एक्स्ट्रा जो आपने दिया यहां पर वो आठ परसेंट दिया, मतलब यहां से प्रिंसिपल का भी आठ परसेंटेज निकालोगे, प्रिंसिपल का आठ परसेंटेज जो होगा वो ये चार सौ वैल्यू होगा कि नहीं होगा। मतलब अगर आठ परसेंटेज इतना है, चार सौ है, जिसका यहां पर पचास गुणे हो रहा है, तो प्रिंसिपल का भी पचास गुणे करोगे तो पांच हजार तो आएगा ना प्रिंसिपल। नहीं समझ में आया? देखिए भाई, अगर रेट ऑफ interest यहां पर समझिए, अगर यहां पर रेट ऑफ interest जो एक्स्ट्रा लग रहा था बत्तीस, ये कहां से आता है? ये बत्तीस आता है चार सौ के ऊपर आर परसेंटेज लगाने पर। तो चार सौ का आर परसेंटेज जब निकाला तो कितना आया? आठ परसेंट आया। अब ये जो आठ परसेंटेज जो है प्रिंसिपल पर आठ परसेंटेज निकालने पर, लगाने पर ही तो ये वाला चार सौ आया होगा। तो अगर मैं इसे आठ से काटूं तो यहां पचास बार आएगा, यानी प्रिंसिपल कितना हो गया? पांच हजार रुपया हो गया। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो देखिए भाई, सवाल को सॉल्व करने के लिए फटाफट आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन कई लोगों को ये चीज समझ में नहीं आएगा। ये मैंने डिटेल में प्रीवियस वीडियो में कवर करके रखा है कि ये पहला वाला कॉलम में क्या आता है। ये फर्स्ट वाला कॉलम जो है ये आपको साधारण ब्याज सिंपल interest देता है, सेकंड वाला कॉलम जो है सी आई माइनस एस आई देता है, और ओवरऑल जो यहां से पूरा आया वो compound interest देता है। तो ये सारी चीजें मैंने पिछले वीडियो में कवर करके रखा है। तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है, मैंने शुरुआती तौर में भी आपको बताया, आप अच्छे से उस वीडियो को देखिए, तभी जाके ये सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आएगा कि यहां पर जो नंबर्स मैंने लिख दिया फटाफट ये क्या है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A sum of money lent at compound interest for two years at twenty percent per annum would fetch four eighty-two more if the interest is payable half yearly. If what is the sum? तो देखिए, अगर बीस प्रतिशत और यहां पर दो वर्षों के हिसाब से चक्रवृद्धि ब्याज जब ली जाती है, ठीक है, तो फोर्थ एटी टू अधिक होगा यदि प्रति वर्ष की तुलना में छह माही ब्याज अगर हम दें। तो बताइए यहां पर क्या आपका मूलधन है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, लेकिन इस कैलकुलेशन को भी हम आसान करना जानते हैं। कैसे, उसको समझते हैं। जब बीस परसेंट बोल दिया और दो साल बोल दिया, तो बीस परसेंटेज और दो वर्ष के हिसाब से जब आप ईयरली कैलकुलेट करेंगे और जब आप हाफ ईयरली कैलकुलेट करेंगे, दोनों में अंतर होता है। ठीक है, जब ईयरली कैलकुलेट होता है तो जो रेट होगा वो रेट आपका बीस परसेंटेज का लगेगा और टाइम जो लगेगा वो आपका टू लगेगा। ठीक, ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है, एग्जाम में आपको ये सब करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, रेट ऑफ interest जब यहां पर कैलकुलेट होगा, हाफ ईयरली होगा, मतलब ये तो बारह महीने का है तो आधे साल का तो दस परसेंट होगा, और टाइम जो है वो एन जो है वो अब छह छह महीने में कैलकुलेट होगा तो दो साल में चार बार आता है, या फिर आप इसका दुगना कर देंगे। रेट का आधा किया तो टाइम का डबल करना होता है, यानी फोर होगा। ठीक, अब यहां से आप खुद ही बताएंगे कि यहां से जो सिंपल, अ, मतलब compound interest निकलेगा, कितना compound interest दोगे आप यहां से, 20 प्लस 20 40 प्लस 20 इंटू 20 बटा 100 मतलब 4 जोड़ोगे तो 44% का यहां पर आपका compound interest आएगा। इस वाले पार्ट में बताइए इसका वैल्यू होता है 46.41%, 46.41%। अब मैंने इसको कैसे लिख दिया, देखिए इसके लिए फिर आपको समझना होगा गोल्डन रेशियो। गोल्डन रेशियो 4 साल का कितना होता है, 4641 होता है। यहां से आपको निकालना होगा 10 परसेंटेज, ठीक, प्लस 10 का 10 परसेंटेज यानी 1 परसेंटेज, प्लस इसका 1 परसेंटेज का 10 परसेंटेज यानी दशमलव एक परसेंटेज, प्लस इसका एक परसेंटेज दशमलव एक का 10 परसेंटेज यानी 0.01 परसेंटेज। तो गोल्डन रेशियो के हिसाब से आप देखेंगे 10 परसेंटेज का 10% एक होता है, एक परसेंटेज का एक परसेंट, दस परसेंटेज दशमलव एक होता है, इसका एक दस परसेंटेज इतना होता है। तो 4 में पहले वाला परसेंटेज मल्टीप्लाई होगा 6 4 1, तो 6 में अगला वाला परसेंटेज, 4 में अगला वाला और 1 में अगला वाला, इसको जोड़ेंगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा, 46.41% आ जाएगा। मतलब यहां से जो आपका compound interest लगेगा वो 46.41% लगेगा। अब इन दोनों का जो डिफरेंस है, इन दोनों का डिफरेंस दिया हुआ है वो है 482। कितना दिया हुआ है, 482 दिया हुआ है। तो सिंपल से बात है कि अगर आपका इसका और इसका दोनों का अंतर 6.41, सॉरी 2.41% कितना है भाई, इसका और इसका डिफरेंस 2.41 है, और इसका वैल्यू सवाल में दिया हुआ है 482 रुपया। डायरेक्टली आप देख पा रहे हैं कि इसका 200 गुना हुआ 200 टाइम्स, तो प्रिंसिपल तो 100% होता है ना, इसमें भी कितना मल्टीप्लाई करेंगे, 200 मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहां पर 20,000 रुपया जो है वो आपका प्रिंसिपल अमाउंट बन जाएगा। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक बातें समझ में आ गई कि यहां पर 20,000 क्यों है, ठीक है। तो डिफरेंस आपको देखना था compound interest में जब आप यहां पर ईयरली कैलकुलेट कर रहे हैं और हाफ ईयरली कैलकुलेट कर रहे हैं। जब भी एन फोर हो जाता है, एन जब 4 हो जाता है तो कैलकुलेशन थोड़ा सा टिपिकल होता है, लेकिन उसको भी आप आसान कर सकते हैं, क्योंकि आपको क्या पता है, आपको पता है यहां पर सॉल्व करना by using golden ratios, by using successive percentage change, ये सारी चीजों को हथियार के जैसे यूज करिए और फटाफट कैलकुलेशन जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। Next question, a sum of money invested at compound interest amounts to 4624 in 2 years and it, this much in 3 years. What is the sum of money? तो देखिए यहां से जो धनराशि है वो इतनी हो जाती है 2 वर्ष में और इतनी हो जाती है आपके 3 वर्ष में, तो बताना है कि मूलधन क्या होगा। देखिए इक्वल इक्वल टाइम इंटरवल में आपका जो अमाउंट होता है वो इक्वल इक्वल रेशियो में बढ़ता है। तो प्रिंसिपल जो 0 इयर्स में था, इसके बाद अमाउंट हुआ फर्स्ट ईयर का, इसके बाद अमाउंट हुआ सेकेंड ईयर का, इसके बाद अमाउंट हुआ थर्ड ईयर का।
तो अमाउंट फॉर सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है four six to four is to four nine one three. अब यहां से आप इसको कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे तो आपको देख, देखने से समझ में आ रहा है कि ये 17 का क्यूब है। तो एक बार 17 से काटने की कोशिश करते हैं, ये बन जाएगा 17 से काटने पर 289, है ना। इसको यदि मैं 17 से काटूं तो ये वैल्यू आपको देगा दो बार चौ-, 34, फिर 122 आ रहा है तो 7 बार जाएगा 119 से, फिर 13 4 आ रहा है यानी 2 टाइम जाएगा, ठीक। अब बताइए किससे कटेगा, ये तो फिर से 17 से कट रहा है 17 बार, मतलब कि वैल्यू अगर इसे 17 से काटें तो यहां पर जो वैल्यू आएगा ये आपका 17 से काटोगे तो एक बार जाएगा 17 से, फिर 102 आ रहा है मतलब 6, मतलब जो रेशियो है भाई वो रेशियो आपका सिक्सटीन इज टू सेवनटीन का है। अगर ये सिक्सटीन इज टू सेवनटीन का रेशियो दे रहा है मतलब यहां पर भी सिक्सटीन इज टू सेवनटीन का रेशियो रहेगा, यहां पर भी सिक्सटीन इज टू सेवनटीन का रेशियो रहेगा। तो सिंपल सी बात है कि अगर आप इसको थोड़ा गौर से देखें तो 17 इसमें दो बार छुपा हुआ है, क्योंकि अभी मैंने दो बार 17 से काटा तब वैल्यू आया, मतलब ये क्या है सिक्सटीन इंटू सत्रह का स्क्वायर है ये, और ये 17 का क्यूब है, ठीक। अब ये दोनों जो वैल्यूज है ये दोनों वैल्यूज भी सिक्सटीन इज टू सेवनटीन के रेशियो में रहेंगे, मतलब अगर ये 17 है तो 16 बराबर यहां से आ जाए, आ जाएगा 16 का स्क्वायर इंटू 17, ठीक है। ये आपका स-, फर्स्ट ईयर के एंड में ये अमाउंट होगा। अब पहले साल यानी कि शुरुआती तौर पे और दूसरे ता-, साल पे भी आपका सिक्सटीन इज टू सेवनटीन का रेशियो बनेगा, ये रेशियो बदलता नहीं है। जिस दो वर्ष में अगर रेशियो बन गया तो वो रेशियो नहीं बदलता है। तो अगर 17 का मान इतना है तो 16 का मान यहां से 16 का क्यूब होगा, मतलब ये जो वैल्यू है ये आपका 4096 दे देगा वैल्यू। क्लियर है? तो यहां से आपको समझना है कि 4096 जो है इस सवाल का सही उत्तर है। एक बार और मैं इस चीज को रिपीट करवा देता हूं, ये मैंने पिछले वाले वीडियो में यानी कि इसको कवर करके रखा है इसके थ्योरी पार्ट को, एक बार मैं यहाँ पे फिर से आपको लिखवा देता हूं और अच्छे से आप इस चीज को नोट करके रखेंगे। तो मैंने आपको यहां पर यह चीज समझाया था मेथड 1 में और कंडीशन 3 के जरिए कि compound interest जो होता है वो फर्स्ट ईयर का, फर्स्ट ईयर का compound interest, ये क्या है, compound interest है फॉर फर्स्ट ईयर, केवल पहले साल का है ये। ये क्या है, ये compound interest है सेकेंड ईयर का। ये क्या है, ये compound interest है थर्ड ईयर का। ये क्या है, ये compound interest है फोर्थ ईयर का। तो आपको समझना है compound interest for 2 years नहीं, फॉर सेकेंड ईयर, यानी कि केवल दूसरे वर्ष का compound interest, केवल तीसरे वर्ष का compound interest इतना है, एक हजार पहले वर्ष का, दूसरे वर्ष का इतना, तीसरे वर्ष का इतना, चौथे वर्ष का इतना। जब आप देखेंगे तो इसमें जो रेशियो बनता है वो रेट ऑफ interest को बढ़ाने में जो रेशियो बना दस अनुपात ग्यारह का वो होगा, क्योंकि रेट ऑफ interest आपका दस है। यही चीज आपको समझना होगा अमाउंट में, जो पहले वर्ष के स्टार्टिंग में जो अमाउंट होता है उसको अमाउंट फॉर जीरो ईयर्स कहते हैं। अगले वर्ष बाद यानी कि जैसे पहला वर्ष खत्म हुआ तो प्रिंसिपल प्लस अमाउंट जो था वो ग्यारह हजार था, इसमें दस अनुपात ग्यारह है। अगले दोनों में भी दस अनुपात ग्यारह है, अगले दोनों में भी दस अनुपात ग्यारह है। तो ये चीज आपको नोट करके रखना है। इसका डायरेक्ट यूज हमने किया है इस, इस वाले क्वेश्चन में। तो सारी चीजें कनेक्टेड है, जो थ्योरी पार्ट मैंने आपको पिछले वीडियो में कवर कराया वो यहां पर कवर हो रहा है। आपको ये चीज नोट डाउन करना है कि सीआई जो होता है for first for one year ratio CI जो होता है फॉर टू इयर्स, इसका रेशियो जो है वो टेन इस टू वन के रेशियो में नहीं रहेगा, क्योंकि सीआई पहले वर्ष का कितना है, ये एक हजार है, और दो वर्षों के सीआई की मैं बात करूं तो दो वर्षों का सीआई एक हजार प्लस ये वाला ग्यारह सौ है, दोनों को जोड़ोगे तो यहां से इक्कीस सौ आ रहा है। तो वैल्यू यहां पर जो है ये आपके दस परसेंट से नहीं बढ़ रहा है। अगर मैं इसी में CI फॉर थर्ड ईयर भी देख लूं तो सीआई फॉर थर्ड ईयर इन तीनों का सम हो जाता है, इन तीनों का सम मतलब अब यहां से थ्री थ्री वन जीरो आएगा। तो आप खुद ही देख सकते हैं कि यहां से जो रेशियो है वो दस परसेंट नहीं बढ़ रहा है। इसका दस परसेंट बढ़ाने पर ग्यारह सौ होना था ना, लेकिन ग्यारह सौ कहां हुआ, ये तो इक्कीस से हो गया। और अगर इसका दस परसेंट बढ़ाओगे तो यहां पर दो हजार तीन सौ दस बनना चाहिए, लेकिन यहां पर थ्री थ्री वन जीरो बन रहा है। तो CI for one year, for two years, CI for three years जो है वो आपके रेट ऑफ interest के पर, पर ईयर जो रेट ऑफ interest है उसके हिसाब से नहीं बढ़ता है। लेकिन फर्स्ट ईयर का compound interest यानी पहले वर्ष का compound interest केवल, दूसरे वर्ष के compound interest केवल, तीसरे वर्ष का compound interest, ये आपके इस रेशियो में बढ़ेगा, अमाउंट भी आपके इस रेशियो में बढ़ेगा। लेकिन compound interest जो एक वर्ष का हो गया, दो वर्षों का हो गया, तीन वर्षों का हो गया, ये आपके इस रेशियो में नहीं बढ़ता। इस चीज का बड़ा बड़ा आप नोट बना के रखिए अपनी नोटबुक पर, क्योंकि इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आते हैं। और एक सवाल मैंने अभी यहां पर आपको समझाया है ये वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। At what rate of interest compound interest per annum will sum this amount to this in two years. अब देखिए किस रेट ऑफ interest के हिसाब से हमको चलना है। तो यहां से प्रिंसिपल और अमाउंट, बेस्ट तरीका है कि आप यहां पर रेशियो लें या परसेंटेज निकालने की कोशिश करें। यहां पर कितना दिया हुआ है, one three four eight point three two. तो मैं ये कोशिश करूंगा कि अगर दो वर्ष है तो इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाया जाए। परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए बारह सौ है तो बारह को हटाना पड़ेगा, या तीन भी हटा सकते हो तो चार सौ आ जाएगा, जैसा आपके कंफर्टेबल लगे। तो यदि मैं बारह हटाऊं तो ये सौ बन जाएगा। इसको बारह से काटोगे, एक बार बारह से कटेगा, चौदह आया एक बार जाएगा, फिर अट्ठाईस आया दो बार जाएगा, फोर्टी थ्री आया तो तीन बार जाएगा, थर्टी सिक्स से, फिर सेवेंटी टू आया तो सिक्स टाइम जाएगा। देखते साथ समझ में आ रहा है कि आपने जो यहां पर interest दिया वो ट्वेल्व पॉइंट थ्री सिक्स परसेंटेज का दिया, और ट्वेल्व पॉइंट थ्री सिक्स परसेंटेज कैसे आता है, छह परसेंटेज जब दो वर्ष में सक्सेसिव लगता है तभी ये वैल्यू आता है, क्योंकि छह का दुगना करते हैं डेसिमल के पहले, छह का स्क्वायर लेते हैं डेसिमल के बाद।
जो कि 12.36 परसेंटेज, तो 6% जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे भी देख सकते हैं कि ये, ये 10 है और ये 106 का यानी कि 106 का होल स्क्वायर है। ठीक है, वन, वन यहां से आप इसका स्क्वायर करेंगे तो 10.6 का होल स्क्वायर होगा, ये 10.6 का स्क्वायर और ये आपका 10 का स्क्वायर है। ठीक, चलिए, what is the difference between compound interest for 5000 for 1 year at 4% compounded yearly and half yearly. तो 5000 के मूलधन पर 5% ब्याज की दर से जब आप सालाना ब्याज दें और अर्धवार्षिक रूप से ब्याज दें तो दोनों में अंतर क्या होगा, ये निकालना है। तो बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा। जब 4% की बात हो रही है और एक साल की बात हो रही है तो यहां से आपका जो रेट है ईयरली वाले में क्या होगा देखना है हमें, और हाफ ईयरली वाले में क्या होगा देखना है हमें। ठीक है, दोनों चेक कर लेते हैं। जब ईयरली की बात होती है तो आपका रेट 4 रहता है, एन जो है ये 1 हो जाता है। यहां जब हाफ ईयरली होता है तो रेट आपका 2 बन जाता है क्योंकि वो आपके आधे वर्ष का होता है, और एन जो है ये भी 2 हो जाता है। मतलब कुल मिला के आपको यहां पर तो 4 परसेंटेज का ही ब्याज देना होगा, लेकिन यहां आपको 4 यानी कि सक्सेसिव परसेंट लगाओगे तो आर प्लस आर यानी कि 4 दशमलव के पहले दुगना, दशमलव के बाद स्क्वायर करोगे तो 4.04 परसेंटेज आपको देना होगा। अब दोनों का अंतर पूछ रहा था आपसे, तो इन दोनों का डिफरेंस आप बताएंगे तो 0.04 परसेंटेज का डिफरेंस है। और ये किसका डिफरेंस है, तो भाई मूलधन का, यानी 5000 का। दो जीरोस यहां से परसेंटेज को हटाने जाएंगे और यहाँ पे 50 है, एक दशमलव, तो यहाँ से जीरो को यहाँ शिफ्ट कर देगा, पांच इंटू दशमलव चार करोगे तो 2 रुपया आएगा। मतलब बस 2 रुपए का अंतर है इसमें। ये चीज आपको यहाँ पे समझना है। ठीक है, चलिए हाफ ईयरली का मतलब क्या है, ईयरली का मतलब क्या है, सब समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। हाफ ईयरली का मतलब होता है रेट को आधा कर देना, टाइम को दुगना कर देना। और यहाँ पर मैंने क्या किया, ये आपका सक्सेसिव परसेंट चेंज का फॉर्मूला है। ठीक है, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले से आप जानते हैं यहाँ पर two R plus R square बटा सौ होता है 2 वर्षों के लिए। तो यहाँ पर 2 वर्ष है तो यहाँ पर रेट की जगह पे आपको क्या डालना है, 4 डालना है। तो 4 प्लस 4 का स्क्वायर बटा 100 करोगे 4.04 परसेंटेज आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है a sum amounts to 8028 in 3 years and 14, sorry यहां पर दिया हुआ है कि एक सौ बीस यानी कि बारह हजार बयालीस, बारह हजार बयालीस छह वर्षों में हो जाता है सर्टेन रेट ऑफ interest में। तो आपको बताना क्या है कि interest कंपाउंड, कंपाउंडेड ईयरली है तो सम क्या होगा। कोई राशि जो है निश्चित प्रतिशत ब्याज की दर से 3 वर्ष में इतना हो गया और 6 वर्ष में इतना हो गया, तो जब ब्याज संयोजित वार्षिक तरीके से हो रहा है, राशि क्या है आपको बतानी। देखिए सिंपल सी बात है कि इक्वल टाइम पीरियड पे रेशियो इक्वल होता है अमाउंट का, तो यदि आपको बोला गया कि प्रिंसिपल निकालना है, अमाउंट दिया हुआ है थ्री इयर्स के बाद, अमाउंट दिया हुआ है सिक्स इयर्स के बाद, तो यहाँ से यहाँ तक आपका तीन वर्ष है, यहाँ से यहाँ तक आपका तीन वर्ष है, ठीक। तो यहाँ से अगर आपका वैल्यू जो है वो one eight zero two eight दिया हुआ है, यहाँ पर कितना दिया हुआ है one, one two zero four two दिया हुआ है, ठीक। तो अगर यहाँ से आप थोड़ा सा गौर से इसको देखें तो ये जो वैल्यू है, इस वैल्यू को यदि आप गौर से देखें, इस वैल्यू को भी यदि आप गौर से देखें तो four zero one four multiplied by two है यहाँ पर, और ये क्या है four zero one four multiplied by three है। मतलब जो रेशियो बना हुआ है वो रेशियो है दो अनुपात तीन का, यही रेशियो है। अगर तीन वर्ष में कोई रेट ऑफ interest दो अनुपात तीन का रेशियो बनाता है तो इसके पिछले तीन वर्ष में भी यहाँ पर जो रेशियो बनेगा वो दो अनुपात तीन का ही बनेगा, ठीक। इस चीज को आपको समझना होगा, और अगर आप ये बात समझते हैं तो यहाँ से आपका वैल्यू निकल जाएगा कि प्रिंसिपल कितना है, क्योंकि तीन का वैल्यू इतना है तो दो का वैल्यू निकालना कौन सी बड़ी बात है। One eight zero two eight divided by three, ये हो जाएगा आपके आ, एक का वैल्यू, और आपको दो यूनिट का वैल्यू निकालना है तो मल्टीप्लाइड बाय टू करना होगा। बस हमको इतना ही यहाँ पर करना है सॉल्व। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। यदि मैं इसको सॉल्व करूं तो तीन से काटोगे तो यहाँ पर आपका छब्बीस बार जाएगा, ट्वेंटी सिक्स टाइम्स, ट्वेंटी टू जा रहा है तो सात बार जाएगा यहाँ पर, फिर अट्ठारह तो छह बार जा रहा है। अब इसको दो से मल्टीप्लाई करना है, दो से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आ जाएगा प्रिंसिपल का, तो बारह। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहीं से आपका उत्तर क्लियर है कि यही उत्तर होगा। पूरा कैलकुलेट करना है तो वन फिफ्टी टू आ जाएगा यहाँ से, दो से मल्टीप्लाई करोगे तो बावन प्लस एक यानी फिफ्टी थ्री आ रहा है, फाइव थ्री फाइव टू जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। A is the correct answer. Clear, यहाँ तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक चीज आपको यहाँ पर नोट डाउन करना है कि इक्वल इक्वल टाइम इंटरवल में आपके अमाउंट का रेशियो सेम होता है। तो अगर तीन वर्षों का अमाउंट और छह वर्षों के अमाउंट के रेशियो की बात कर रहे हैं तो प्रिंसिपल जो होता है वो जीरो वर्ष का अमाउंट होता है। तो यहाँ से जो रेशियो बनेगा वो भी टू इस टू थ्री होगा, क्योंकि थ्री और फोर ईयर्स का भी अमाउंट का रेशियो टू इस टू थ्री का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से दिया हुआ है कि compound interest on a certain sum for two and half years at ten percent per annum compounded yearly is this much and what is the sum. दस प्रतिशत ब्याज की दर से बोल रहा है कि किसी निश्चित धनराशि पर दो सही एक बटा दो यानी ढाई वर्ष में आपका जो ब्याज लगा वो सोलह एक हजार छह सौ बत्तीस, तैंतीस रुपया लगा, तो वार्षिक संयोजित हो रहा है। तो आपको बताना है यहाँ पर कि राशि क्या है। तो सिंपल सी बात है कि तीन वर्ष है, पहले वर्ष में पूरा का पूरा दस परसेंट आपको देना होगा, दूसरे वर्ष में पूरा का पूरा दस परसेंट आपको देना होगा, लेकिन तीसरे वर्ष का आधा होगा, पूरा का पूरा वर्ष नहीं जाएगा। तीसरे वर्ष का आधा मतलब जो आपका रेट ऑफ interest है वो भी आधा होगा, मतलब पांच परसेंटेज। तो सक्सेसिव परसेंट लगाइए, यहाँ से माइंड में कैलकुलेट करिए कि परसेंटेज नेट कितना आएगा। X plus Y plus Z यानी दस प्लस दस प्लस पांच करोगे पच्चीस आएगा।
प्लस सौ यहाँ पर रहता है, ऊपर में देखेंगे तो दस इंटू दस कितना हो गया, सौ हो गया, प्लस दस इंटू पांच और ये वाले दस इंटू पांच यानी सौ प्लस पचास प्लस पचास करोगे दो सौ आएगा यहाँ पे, प्लस तीनों को मल्टीप्लाई करना होता है तो दस इंटू दस इंटू पांच और डिवाइडेड बाय यहाँ पर दस हजार आ जाएगा। क्लियर, यहां तक बातें समझ में आ गई। कैलकुलेट करिए, बताइए कितना आ जाएगा। ये आपका पच्चीस, ठीक है, और ये दो यानी सत्ताईस, प्लस ये दो जीरो यहां से कर लीजिए, दशमलव शून्य पांच आएगा तो twenty seven point zero five percentage, ठीक, इतना परसेंटेज हमें compound interest देना है। और जब इतना परसेंटेज compound interest का वैल्यू इतना दिया हुआ है तो आपको वैल्यू निकालना किसका, इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है कितना है वन सिक्स टू थ्री। तो आपसे सवाल में यही पूछ रहा था कि बताइए कि प्रिंसिपल कितना है, तो प्रिंसिपल तो सौ परसेंट होता है, सौ परसेंटेज का वैल्यू निकालना कौन सी बड़ी बात है। One six two three divided by यहां से आ जाएगा twenty seven point zero five multiplied by यहां से आ जाएगा दस हजार यानी कि सौ। तो देखिए अब इसको कैलकुलेट करना थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन हम इसको आसानी से कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। इस डेसिमल को मैं हटा दूं तो ऊपर में यहां पर एक और सौ चढ़ जाएगा, क्योंकि ये डेसिमल जो है इस सौ को हटाने जाएगा। पांच से यदि कैलकुलेट करते हैं, पांच से यदि मैं इसको काटूं तो यहां पर वैल्यू बीस आएगा। इसको यदि पांच से काटेंगे तो पांच बार कटेगा, फिर बीस आ रहा है तो चार बार जाएगा, और चार के बाद यहां पर फिफ्टी फोर टाइम्स गया, फिफ्टी फोर के बाद वन टाइम जाएगा, है ना। अब वैल्यू जो है क्लियरली इसका तीन गुना हो रहा है, थ्री टाइम्स हो रहा है, ये तो क्लियर है क्योंकि थ्री टाइम्स और यहां से वन सिक्सटी टू आएगा तो क्लियरली थ्री टाइम्स हो रहा है, three into twenty six sixty होता है और दो जीरोस और लग गए, मतलब वैल्यू जो है वो बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा टिपिकल था यहाँ लास्ट में कैलकुलेशन, लेकिन उसको भी आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। यहीं से आपका जो है कैलकुलेशन सबसे आसान हो जाता है, इसके जरिए, इसी फॉर्मूले के जरिए जो है आपका कैलकुलेशन सबसे आसान हो जाता है। इस फॉर्मूले को आप पकड़ के रखिए, ठीक, सक्सेसिव परसेंट चेंज को, जिससे आपका फॉर्मूला काफी तेजी से कैलकुलेशन करके आपको आंसर दे देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। अब देखिए यहां से ये एट मंथली वाला सवाल है, तो एट मंथली वाला सवाल देखकर घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारे पास सारे तरीके हैं, सारे हम तर्क वितर्क लगा के इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपको बोला गया कि आठ परसेंटेज है पच्चीस हजार रुपए पर दो वर्षों के लिए, ठीक है, और यहां पर कंपाउंडेड एट मंथली कह रहा है, आपको निकालना है compound interest. बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा आपको। रेट ऑफ interest कितना होगा भाई, अगर बारह परसेंटेज जो है ये बारह महीने का है, आपको आठ मंथ में कैलकुलेट करना है, तो आप इसमें क्या मल्टीप्लाई कर दोगे, आठ बटे बारह मल्टीप्लाई करोगे, मतलब आपका जो ब्याज है वो आठ प्रतिशत है हर एक टर्म में, हर आठ महीने में आठ प्रतिशत के हिसाब से ब्याज लगेगा। एन जो होता है वो जो फैक्टर आपने यहां मल्टीप्लाई किया, आपने यहां पर आठ बटे बारह मल्टीप्लाई किया तो दो वर्ष के लिए आपको यहां पर बारह बटे आठ इसका रिवर्स मल्टीप्लाई कर देना। रेट में जो आपने मल्टीप्लाई किया, टाइम में यानी जो ईयर्स है उसमें आपका इसका व्युत्क्रम मल्टीप्लाई कर देना, रेसिप्रोकल। तो ये थ्री बाय टू हो रहा है, कितना है ये थ्री बाय टू है, थ्री बाई टू है, थ्री बाई टू से काटोगे तो यहां पर थ्री आ जाएगा। मतलब अब सिंपल सी बात है, आठ प्रतिशत तीन वर्ष, आठ प्रतिशत तीन वर्ष के हिसाब से सक्सेसिव परसेंटेज नेट लगाना है आपको। तो आठ प्लस आठ प्लस आठ करोगे ट्वेंटी फोर आएगा, प्लस आठ इंटू आठ कितना होता है, एट इंटू एट सिक्सटी फोर होता है। सिक्सटी फोर को तीन बार मल्टीप्लाई करोगे वन नाइनटी टू आएगा, तो one ninety two divided by सौ प्लस आठ का क्यूब होता है पांच सौ बारह डिवाइडेड बाय यहां पर दस हजार आ जाएगा। तो सिंपल सी लैंग्वेज में यहां पर ट्वेंटी फोर प्लस इसका वन पॉइंट नाइन टू प्लस यहां से दस हजार है तो zero point zero five one two हो जाएगा। इसको जोड़ने पर यहाँ नाइन सेवन वन टू और यहाँ पे पच्चीस, पच्चीस दशमलव इतना प्रतिशत आपको निकालना है पच्चीस हजार का, ठीक, पच्चीस हजार का इतना प्रतिशत निकालना है। तो बताइए उत्तर कौन सा सही हो जाएगा, पच्चीस दशमलव नौ सात एक दो प्रतिशत आपको निकालना है किसका, पच्चीस हजार का। क्या कैलकुलेशन डिफिकल्ट है? बहुत आसान कैलकुलेशन है, मैं सिंपल से आपको बताऊंगा कैसे। दो जीरोस तो यहां से डेसिमल को हटाने में चल जाएंगे, एक शून्य जो है इस डेसिमल को यहां से हटाकर यहां शिफ्ट कर देगा, ठीक। अब देखिए जब भी आपको 25 से मल्टीप्लाई करना है, 25 से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या होता है, सौ बटा चार ही तो है। 25 का मतलब क्या है, सौ बटा चार। तो मैं यहां से इस डेसिमल को, इसको 25 को मैं हटाकर क्या लिख दूंगा, सौ बटा चार लिख दूंगा। और ये जो 100 है इसके दो दशमलव दशमलव जो है इस शून्यों को हटा के यहां ले आएंगे। अब वैल्यू जो बचा हुआ है इस वैल्यू को मैं एक बार चार से काट दूंगा, क्योंकि इस 25 का मान है सौ बटा चार। इसको चार से काटना आसान है, छह बार कटेगा चौबीस से, उन्नीस आ रहा है चार बार जाएगा, फिर थर्टी सेवन नाइन टाइम जाएगा थर्टी सिक्स से, ठीक है। थर्टी सिक्स के बाद एक आ रहा है तो यहाँ पर दो बार दो बार कटेगा आठ से, फिर थर्टी टू आ रहा है तो जो लगभग यहाँ पर इतना वैल्यू आएगा सिक्स फोर नाइन टू से थोड़ा सा ज्यादा, सिक्स फोर नाइन थ्री जो है उत्तर हो जाएगा, पॉइंट एट के आसपास आ रहा है, ठीक। तो सिक्स फोर नाइन थ्री जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। देखिए कैलकुलेशन लग रहा है, देखने में लग रहा है, सोचने में लग रहा है, लेकिन जब आपको ये सारी चीजें पता है, ठीक, सक्सेसिव परसेंट चेंज, तो विद इन सेकेंड्स आप इसको एक मिनट के अंदर फटाफट कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A invested fourteen thousand four hundred for three years at ten percent per annum simple interest. If he invested the same amount at one point five years compounded with when the compound rate interest rate is same but compounded half yearly, find the difference between the interests. तो देखिए यहां पर जो है पहली बार में जब ए इन्वेस्टमेंट करता है तो दस प्रतिशत ब्याज की दर से साधारण वर्ष में तीन वर्षों के लिए करता है। यदि वह उसी राशि को अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज में जब दे और डेढ़ वर्ष के लिए दे निवेश करता है, तब चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा यह हमें बताना है। देखिए बहुत सिंपल सा सवाल है ये। सबसे पहली बात, जब सिंपल interest निकालना है तो तीन वर्षों के लिए निकालना है दस परसेंट के लिए, तो सिंपल interest जो आएगा वो थर्टी परसेंट आएगा कि नहीं आएगा बताइए, क्योंकि हर साल आपको दस परसेंट देना है और तीन वर्षों के लिए ये काम करना है। लेकिन जब compound interest देना है तो compound interest के लिए आपका जो रेट है वो आपका लग जाएगा अर्धवार्षिक यानी पांच परसेंट के हिसाब से।
और टाइम जो है वो 1.5 है, तो 1.5 क्योंकि आपने रेट का आधा किया तो डेढ़ का डबल करना होगा, यानी कि आपका तीन बार यहाँ पर पांच परसेंट, पांच परसेंट, पांच परसेंट लगेगा। फाइव परसेंट और थ्री के हिसाब से जब सक्सेसिव लगाओगे तो इसका वैल्यू आता है fifteen point seven six two five percentage. तो आपसे यही पूछ रहा है कि इसमें और इसमें जो अंतर है वो कितने का है, ठीक है। इन दोनों का अंतर आपको निकालना है, तो इन दोनों का अंतर बताइए कितना आएगा। इन दोनों का डिफरेंस यदि मैं निकालूं तो फोर्टीन पॉइंट यहाँ सेवन फाइव आएगा, ठीक है। यानी देखिए total thirty point zero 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 और यहाँ पे fifteen point seven six two five, यही है वैल्यू। तो अगर इसको काटा जाए ट्वेंटी नाइन से, ये दस बन जाएगा, ये निन्यानवे बन जाएगा और ये सौ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेवन फाइव आएगा, नाइन से कटेगा थ्री टाइम्स, ये नाइन से कटेगा टू टाइम्स, और यहाँ पर उनतीस से पंद्रह काटोगे तो इतना आएगा, ठीक है। मतलब टोटल फोर्टीन पॉइंट इतना डिफरेंस आ रहा है आपका fourteen point two three seven five percentage. इतना वैल्यू आपको निकालना है किसका, तो वन फोर्टी फोर का, वन फोर्टी फोर और डबल जीरो, ठीक। दो जीरो यहां से कट जाएंगे। अब इसका जब कैलकुलेशन करना है तो आपको समझना है वन फोर्टी फोर मल्टीप्लाइड बाय इतना करना। जैसे ही इसको मल्टीप्लाई करने जाओगे तो देखिए one plus four plus four कितना होता है, वन प्लस फोर प्लस फोर होता है नाइन। नाइन में कितना भी मल्टीप्लाई करो तो पूरे का डिजिटल सम नाइन आता है। तो ऑप्शन वो सही होगा जिसमें डिजिटल सम नाइन आ रहा है। अब देखिए दो प्लस पांच प्लस चार करोगे तो डिजिटल सम नौ है, यही आंसर होना चाहिए। पांच प्लस दो प्लस दो नौ होता है, इसको हटा देते हैं, डिजिटल सम दो आ रहा है, ये आंसर नहीं होगा। चार प्लस पांच नौ होता है यानी जीरो बन गया, फिर चार आता है डिजिटल सम, ये भी आंसर गलत है। Two plus two four plus four eight, eight plus eight sixteen, sixteen का एक प्लस सात करोगे तो यहाँ पर डिजिटल सम नहीं हो सकता, उत्तर जो है ए सही हो जाएगा। क्लियर है, मतलब इसका डिजिटल सम नाइन है तो आंसर वही सही है जिसका डिजिटल सम नाइन आ रहा है। यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। An amount of 35,000 is invested in a scheme of compound interest. If the rate of interest is 20% per annum, then what will be the amount obtained after two years? तो पैंतीस हजार रुपए की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज योजना जब निवेश की जाती है तो ब्याज की दर जो है वो बीस प्रतिशत है प्रति वर्ष है। तो दो वर्ष के बाद प्राप्त राशि क्या होगी रुपए में, ये हमें ज्ञात करनी है। तो देखिए यहां से इसको सॉल्व करते हैं। अमाउंट जो है वो पैंतीस हजार रुपए निवेश हुआ था एक स्कीम में, रेट ऑफ interest जो है वो आपका बीस परसेंटेज था, और साथ में आपको बोल रहा है कि अमाउंट जो है वो दो वर्ष के बाद कितना मिलेगा आपको। तो बहुत सिंपल सा सवाल है, जब आप यहां पर ब्याज दे रहे हैं बीस प्रतिशत के हिसाब से दो वर्ष में, तो आपका जो टोटल अमाउंट होगा वो फोर्टी फोर परसेंटेज होगा कि नहीं होगा सक्सेसिव परसेंटेज के हिसाब से, और आपको पैंतीस हजार रुपए देना है, पैंतीस हजार रुपए पर इतना देना है। तो बताइए भाई यहां से आपको अमाउंट निकालने को कह रहा है। सबसे पहली बात ये जो है आपका compound interest है, आपको प्राप्त राशि बतानी है, कुल राशि बतानी है, तो प्रिंसिपल प्लस अमाउंट जो होता है वो टोटल राशि होती है। तो यहाँ 44 परसेंटेज तो compound interest था, 144 परसेंटेज जो है ये आपका अमाउंट हो जाएगा। तो इसका वैल्यू बताइए कितना होगा। यहां से परसेंटेज जो है दो जीरोस को हटाने जाएगा। अब 144 परसेंटेज निकालना है तो 144 परसेंटेज के लिए अगर मैं 100 मल्टीप्लाई करूं इससे तो पैंतीस हजार रुपये आ जाएगा।
44% का मतलब अगर मैं इसको 4 से मल्टीप्लाई करूं तो यहां पर पैंतीस वन फोर डबल जीरो आएगा और वन फोर डबल जीरो एक बार और आ जाएगा, है ना। एक्चुअली 40 है तो एक बार 14,000 बनेगा ये और 4 के लिए इतना बनेगा। तो इसको टोटल कर लेते हैं, डबल जीरो यहाँ पे 4, यहाँ पर जीरो एक और five zero four double zero, five zero four double zero जो है बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है ये वाला सवाल? देखिए सिंपल सी बात है, रेट इतना था, what will be the amount पूछ रहा है। तो पहले मैंने 44% कहा, 44% क्या है, 44% compound interest है। प्रिंसिपल अपने आप में 100% होता है, तो 100% में जो ब्याज है 44%, दोनों को जोड़ोगे तो अमाउंट आ रहा है 144% का, यानी 144% जो है कुल राशि आपको प्राप्त होगी, जो कि है बी ऑप्शन। क्लियर है यहाँ पर? तो समझना बहुत जरूरी है कि क्या निकालना है और क्या दिया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ दिया हुआ है a person borrowed a certain sum at 10% per annum for 3 years, interest being compounded annually. At the end of 2 years he repaid rupees 6634 and at the end of the third year he cleared off by paying a debt of this much. What is the sum borrowed by him? किसी व्यक्ति ने किसी निश्चित धनराशि पर 10% वार्षिक दर से 3 वर्षों में उसने उधार ली थी। जब, जब ब्याज हो, ज-, मतलब जबकि ब्याज जो है वो आपके वार्षिक संयोजित है, यानी ईयरली आप पे कर रहे हैं। 2 वर्ष के पश्चात उसने 6,634 रुपए का भुगतान किया और तीसरे वर्ष के अंत में उसने 13,200 रुपए का भुगतान करके पूरे ऋण को चुका दिया। तो उसने उधार ली गई राशि कितनी थी बतानी। बहुत सिंपल तरीके से, बहुत अच्छे से मैं आपको ये चीज समझाऊंगा कि कैसे हमको इसको सॉल्व करना है। आपको बस ये ध्यान रखना है कि 10% ब्या-, ब्याज की दर है, ब्याज की दर कितनी है तो 10% है, ठीक है। इसको समझने की कोशिश करिए कि प्रिंसिपल और अमाउंट का जो रेशियो होता है, 10% जब कह रहा है ये 10% का मतलब बट्टा होता है 1/10, मतलब पहले और दूसरे वर्ष में दस अनुपात ग्यारह, दूसरे तीसरे में भी दस अनुपात ग्यारह, और तीसरे और मतलब कि दूसरे वर्ष के स्टार्ट एंडिंग में और तीसरे वर्ष के एंडिंग में दस अनुपात ग्यारह होगा। अब यहां पर उसने लास्ट वाले वैल्यू में इस 11 पे जाकर उसने 13200 रुपया देकर रफा दफा कर दिया इसको। तो अगर 11 अनुपात इतना है तो यहां पर आपने 1200 रुपया मल्टीप्लाई किया, तो ये जो 10 अनुपात है 1200 रुपए जो है, अ, मल्टीप्लाई किया यहां पर, तो ये जो 10 अनुपात है ये कितना हो जाएगा, ये 12,000 रुपए होगा। अब ये 12,000 रुपए कैसे हुआ? जब आपने दूसरे वर्ष, देखिए ये पहले वर्ष की बात है, ये दूसरे वर्ष की बात है और ये तीसरे वर्ष की बात है। ये 12,000 रुपए कैसे आया? 12,000 रुपए तब आया जब आपने यहां पर इतना रुपए को चुका दिया था। मतलब ये जो तीसरे वर्ष की शुरुआत है और दूसरे वर्ष के अंत है, इसमें आपने 6,634 रुपया चुकाने के बाद इतना रुपया बचा। मतलब यहां पर जो एग्जैक्ट वैल्यू है, इधर जो वैल्यू रहा होगा दूसरे साल के अंत में, वो इसमें प्लस 6634 रहा होगा, मतलब अट्ठारह हजार अट्ठारह हजार छह सौ चौंतीस रुपया होगा ये, ठीक। अब 11 का अनुपात इतना है तो 10 का अनुपात बता सकते हो कि नहीं कितना होगा, ठीक। ये समझ में आया ये वाला स्टेप। यहां पर 12,000, क्योंकि देखिए दूसरे वर्ष के अंत में आपने इतना वैल्यू दिया था, तो अगर 12,000 यहां है तो इसमें 6,634 रुपया जोड़ोगे तो इतना आएगा। 11 का अनुपात इतना है, मतलब मल्टीप्लीकेशन फैक्टर कितना हुआ, एकम 11, 11 से काटोगे एक बार कटेगा, फिर 76 आ रहा है तो 6 बार कटेगा, 10 आया तो 99 बार, फिर 4 आया। मतलब यहां से जो वैल्यू है, इसका जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू अगर 11 अनुपात इतना है तो इस 10 का वैल्यू जो हो जाएगा ये हो जाएगा 16940, और ये जो वैल्यू है वो इसका वैल्यू भी सेम होगा क्योंकि अब 10 अनुपात 11 में रहा होगा ये, और अगले वर्ष के शुरुआत में जो है वो पिछले वर्ष के एंड में वही रहा होगा, मतलब ये 16940 है। अब यहां से 11 का अनुपात बताइए क्या, इसमें क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, एकम 11, फिर 59 आ रहा है तो 5 टाइम्स, फिर 4 टाइम्स जाएगा 0, मतलब इतना मल्टीप्लीकेशन फैक्टर है। तो ये जो 10 का मान है ये हो जाएगा one five four triple double zero, ठीक है। तो यहां से जो सवाल का सही उत्तर है वो ए है, ठीक। तो रेशियो अप्रोच से ये वाले सवाल को हम हल कर रहे हैं, बहुत आसान है रेशियो अप्रोच, बस आपको समझना है कि कब रेशियो अप्रोच लगाएं, कब हम सक्सेसिव परसेंटेज लगाएं, कब हम यहां पर गोल्डन रेशियो लगाएं। अलग-अलग सवाल पे अलग-अलग मेथड लगाना होता है। इस सवाल में मैंने आपको ये बात बता के रखी है, रेशियो वाले में हर साल जो है ratio ten is to eleven, ten is to eleven, ten is to eleven का होगा अमाउंट में। जब यहाँ बत्तीस सौ, तेरह हजार दो सौ रुपया था, इसका पहले वाला अमाउंट 12,000 होना चाहिए क्योंकि ये दस अनुपात ग्यारह में रहता है। और अगर यहाँ 12,000 है, जब आपने 6,634 रुपए भुगतान करने के बाद वो बना, मतलब पहले 18,634 होगा, और यहाँ पर दस अनुपात ग्यारह लगाओगे तो इसका वैल्यू आ जाएगा। अब ये वैल्यू जो है वो सेकेंड ईयर के स्टार्टिंग में, तो पहले साल के अंत में वही रहेगा, और ये दस अनुपात ग्यारह में यदि है तो प्रिंसिपल वैल्यू इतना आ जाएगा। तो सम बोरोड जो है 15400 होगा, ठीक है। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आएगा, आया होगा। आगे बढ़ते हैं। यहां दिया है sum of amounts to sum amounts rupees this much after 3 years and this much after 6 years at certain rate of interest per annum when the interest is compounded annually, what is the sum. कोई राशि जो है निश्चित दर से प्रति वर्ष जो है 3 वर्ष के बाद इतना और 6 वर्ष के बाद इतना हो जाती है, संयोजित प्रति वर्ष है, तो आपको बताना है धनराशि क्या है। सिंपल सी बात है, इस तरह का सवाल हमने ले लिया, अमाउंट 3 वर्षों के बाद और अमाउंट 6 वर्षों के बाद। यहां से यहां पर जाने में 3 वर्ष गुजर रहे हैं, ये प्रिंसिपल है जो अमाउंट 0 इयर्स का होता है, दोनों सेम होता है, ये भी 3 इयर्स है, तो जो अनुपात यहां रहेगा वो अनुपात यहां भी रहेगा। अब यहां जो अनुपात है 18,600 है और ये है आपका 27,900। दोनों में अगर हम देखें कि कॉमन क्या है इसका अनुपात और इसके अनुपात में, तो ये नौ, नौ हजार दो सौ में आपने 2 गुना किया है और यहाँ पे नौ हजार तीन सौ में, सॉरी दो, नौ हजार तीन सौ है ना ये, यहां पर भी 9300 में आपने तीन गुना किया, मतलब कहीं ना कहीं दो अनुपात तीन में अगर ये है, जो कि अमाउंट आफ्टर थ्री इयर्स है, अमाउंट आफ्टर फोर सिक्स इयर्स है, इसका अनुपात दो अनुपात तीन है। अगर ये दो अनुपात तीन है तो यहां पर भी दो अनुपात तीन ही होना चाहिए। और तीन का मान यहां से सवाल में दिया हुआ है कि तीन का मान जो है, इस तीन का मान इतना है तो दो का मान बताइए कितना हो जाएगा। ये हो जाएगा अट्ठारह हजार छह सौ रुपया बटे में तीन होगा, मल्टीप्लाइड बाय टू होगा। तीन से काटोगे तो छह बार कटेगा, दो यहां पर और दो जीरो, मतलब ये कितना हो गया one two four double zero जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। One two four double zero B जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? बराबर बराबर टाइम पीरियड के लिए जो रेशियोज रहता है अमाउंट का वो सेम रहता है, इस चीज को आपको समझना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में यहां दिया हुआ है कि a sum of twelve thousand rupees amounts to twenty thousand seven thirty six in three years at certain rate of compound interest. What will be the amount on the same sum in two years at the same rate of compound interest? तो यहां से देखिए आपको निकाल दिया हुआ है कि एक धनराशि जो है वो यहां से तीन वर्ष में बारह हजार से इतना हो जाती है तीन वर्ष में, तो दो वर्ष में ये कितना हो जाएगी आपको बताना है। तो देखिए सिंपल से तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि यहां प्रिंसिपल दिया हुआ है और अमाउंट जो दिया हुआ है वो आपको तीन वर्षों के बाद दिया हुआ है। दोनों के रेशियो की अगर बात करूं तो बारह हजार यहां पे और यहां पर आपका बीस हजार सात सौ छत्तीस है। ठीक, अब जब तीन वर्षों की बात हो रही है तो तीन वर्षों में इसका रेशियो जो है वो क्यूब के हिसाब से बढ़ता है। तो अगर यहाँ पे पूर्ण वर्ग आप डिटरमाइन करें कि दोनों तरफ पूर्ण वर्ग क्या है तो कैलकुलेशन काफी आसान हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर समझ पा रहा हूं कि ये एक हजार बनाया जा सकता है। इसको एक हजार बनाने के लिए मुझे बारह से काटना होगा, यहाँ पे इसे भी बारह से काटूंगा, एक बार कटेगा सत्तासी आ रहा है, सात बार जाएगा, फिर तैंतीस आ रहा है तो दो बार जाएगा, फिर छियानवे आ रहा है तो आठ बार जाएगा। मतलब कुल मिला के ये दस का क्यूब है और ये बारह का क्यूब है, मतलब एक वर्ष का अनुपात दस अनुपात बारह होगा। अब अगर एक वर्ष का अनुपात दस अनुपात बारह है तो अमाउंट जो दो वर्ष का होगा और अमाउंट जो तीन वर्ष का होगा इसका अनुपात दस अनुपात बारह होना चाहिए। और इस बारह का वैल्यू जो है वो सवाल में कितना दिया हुआ है, ये इतना दिया हुआ है, यानी टू जीरो सेवन थ्री सिक्स। ठीक, तो इस दस का अनुपात निकालना कौन सी बड़ी बात है। अगर मैं इसे बारह से काटूं तो ये कटेगा one seven two eight times, one seven two eight times, मतलब एक अनुपात इतना है तो दस अनुपात कितना हो जाएगा, दस अनुपात हो जाएगा वन सेवन टू एट जीरो, और यही आपका अमाउंट हो जाएगा दो वर्षों का बाद, क्योंकि दस का अनुपात इतना है। ठीक, वन सेवन टू एट जीरो। Clear है, बात समझ में आ गई यहां पर इस सवाल को कैसे सॉल्व करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इस सवाल में दिया हुआ है कि अ सम ऑफ अमाउंट, सम जो है वो इतना बन जाता है सोलह प्रतिशत ब्याज की दर से compound interest. What is the difference between compound interest for second year and third year? तो यहां पर पंद्रह हजार रुपए की राशि में सोलह प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार लिया जाता है। दूसरे वर्ष और तीसरे वर्ष में जो ब्याज आएगा उसका अंतर क्या आपको बताना है। तो देखिए सिंपल से तरीके से मैं आपको इसको समझाने की कोशिश करता हूं। पहले साल का ब्याज, दूसरे साल का ब्याज और तीसरे साल का ब्याज, जब हम यहां पर यह निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि दूसरे साल और तीसरे साल के ब्याज का डिफरेंस क्या है, तो आपको यह समझना होगा कि वैल्यूज यहां पर जो है बढ़ता है 16% के हिसाब से, यहां पर भी बढ़ता है 16% के हिसाब से, ठीक है, ये हम सीख चुके हैं, ठीक है। यानी पहले वर्ष का केवल फर्स्ट ईयर का जो ब्याज है और सेकेंड ईयर का जो ब्याज है वो 16% से बढ़ेगा। सेकेंड ईयर में जाओगे तब, और थर्ड ईयर में जाओगे फिर से 16% से बढ़ेगा। तो सबसे पहली बात आपको यह बताना है कि यहां पर पहले साल में जो ब्याज लगती है वो सिंपल interest होता है और यहां C I minus S I होता है, लेकिन हम यहां कंबाइंड करके पूरा लिखेंगे कि टोटल interest कितना आ रहा है, वो एक साथ हम लिखेंगे कि एक साथ यहां पर जो ब्याज लग रहा है interest के रूप में वो हम लिखेंगे, क्योंकि यहां पर हमें अलग अलग या C I minus S I के बारे में कुछ नहीं कहा गया, हमको बस बोला गया कि दूसरे साल में जो चक्रवृद्धि ब्याज आया, तीसरे वर्ष में जो चक्रवृद्धि ब्याज आया, इन दोनों का अंतर बताइए। तो डायरेक्टली आप मुझे बताइए कि ये जो 15,000 है इसका 16% कितना होगा, 15,000 का 16% वैल्यू बताइए कितना होगा। तो प्रतिशत, इस प्रतिशत से दो जीरो हट जाएंगे, ठीक। 16 मल्टीप्लाइड बाय 15 होता है 240, 240 में एक जीरो डाल दोगे तो 2400 ये आपका वैल्यू दे देगा पहले वर्ष का। अगले वर्ष में जाओगे तो 2040 जो है इतना तो लगेगा लगेगा, प्लस इसका 16% और लगेगा, इसका 16% मतलब 24 मल्टीप्लाइड बाय 16, इसका 16% और लगेगा वैल्यू, तो इसका 16% कितना होता है आप खुद ही बताइए। 16 मल्टीप्लाइड बाय 24 करना है तो 20 में एक चार ज्यादा है, 20 में एक चार कम है, तो 20 का स्क्वायर कितना होता है, 20 का स्क्वायर होता है 400, और 400 में आपको 16 माइनस करना होगा, यानी 384 वैल्यू जो है इतना और लगेगा, ठीक। अब यहां से आप थोड़ा स्मार्टली समझिए कि सवाल अब पूछ क्या रहा है। सवाल आपसे इन दोनों का अंतर पूछ रहा है। इन दोनों का जब अंतर निकालने जाओगे तो ये आपका टोटल हो गया 2784, 2784। इसमें जो अंतर आएगा, इसमें और इसमें जो अंतर आएगा वो कहीं ना कहीं 16% का अंतर आएगा जो कि इसका रहेगा। तो सेकेंड ईयर का जो interest है उसका 16% जो वैल्यू होगा वही हमारा आंसर दे देगा। मतलब मुझे जो सवाल का उत्तर चाहिए वो 2784 का 16% वैल्यू चाहिए, क्योंकि मुझे एक चीज समझ में आता है कि यहां से हर वर्ष जो है परसेंटेज जो है वो 16% बढ़ाने पर हमारा interest अगले वर्ष का आ जाता है। लेकिन आपको तो केवल सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का डिफरेंस चाहिए था, तो सेकेंड ईयर में इतना है तो इसका 16% निकालिए, उत्तर आ जाएगा। तो देखिए पूरा कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पर दो जीरोस है, यहाँ पर जीरो से चल जाएगा। 6 और 4 मल्टीप्लाई करने पर 4 होता है और डेसिमल के बाद दो यहाँ पर वैल्यू आएंगे तो कहीं ना कहीं सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, और यही यहाँ पर आपको करना है। बस डेसिमल वैल्यू देखिए कि 4 यहाँ पर है, यहाँ 6 है, 4 इंटू छह कितना हुआ, 24 हुआ, तो 4 वाला जो ऑप्शन है वही सही होगा। यहां से अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
इस सवाल में दिया हुआ है अगले सवाल में कि एक्स रुपए जो है की राशि पर 9% ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर इतना है, तो एक्स का मान क्या है। ये सवाल जो है 2018 के जो एग्जाम हुआ था उसमें बार बार ये सवाल पूछा गया था, तो इसलिए मैंने एक बार और ये वाला सवाल लिया हुआ है कि C I minus S I दो वर्ष का आपको अच्छे से याद रहे कि C I minus S I अगर आप एक्स रुपए की बात कर रहे हैं तो ये आपका प्रिंसिपल है, तो प्रिंसिपल बराबर यानी कि सिंपल interest जो है, sorry C I minus S I दो वर्ष का जो फॉर्मूला होता है ये होता है principal R square divided by 100 का होल स्क्वायर। तो ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए, दो साल का फॉर्मूला, तीन साल का फॉर्मूला, डायरेक्ट सवाल आता है। तो प्रिंसिपल आपका एक्स है, रेट कितना है नाइन है, तो नाइन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय सौ इंटू सौ, और यहाँ जो वैल्यू है ये twenty point two five value है, ठीक। अब अगर इसको सॉल्व करेंगे तो 81, यहाँ पे 9 का स्क्वायर करोगे तो 81 आएगा वैल्यू, ठीक। यदि मैं एक सौ को यहाँ से हटा दूं तो ये डेसिमल को यहाँ से हटा देगा, क्योंकि इससे मल्टीप्लाई होगा तो दो डेसिमल्स यहाँ से हट जाएंगे। यदि मैं 81 से इसको कैलकुलेट करूं सॉल्व करने की, तो 81 में यदि मैं 25 से मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है, 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यूज जो है इसको पूरी तरह से काट देगा ये 25 बार। 81 इंटू ट्वेंटी फाइव यही होता है। यहां से अगर इसको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू यहां पर 25 इंटू सौ, पच्चीस सौ रुपए दे देगा आपके प्रिंसिपल को, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, बस इस फॉर्मूले को आप पकड़ के रखिए, फटाफट कैलकुलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो तीन वर्षों के ऊपर आधारित एक सवाल यहाँ पे देखते हैं। If the difference between C I and S I on a certain sum for eight rupee, rupees eight point one eight one is at three percent per annum is this much, then find the principal. तो यहां से आपको बोला गया है कि किसी धनराशि पर तीन वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से तीन प्रतिशत ब्याज की दर से इतना रुपए का अंतर होता है, तो मूलधन क्या है। तो C I minus S I तीन वर्षों के लिए जब बात हो रही है तो इसका फॉर्मूला प्रिंसिपल आर स्क्वायर तीन सौ plus R divided by hundred का क्यूब। मैंने यहां पर आपको बार बार ये सवाल इसलिए कराया, इंपॉर्टेंट पैटर्न है और इसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आता है, तो दो साल का और तीन साल वाले को मिक्स मत कर देना, ठीक है। तो ये eight point one eight one दिया हुआ है, प्रिंसिपल आपको निकालने को कहा गया, रेट ऑफ interest कह रहा है कि तीन परसेंट है, तो तीन परसेंट का स्क्वायर करोगे तो नौ आएगा और ये तीन सौ प्लस तीन करोगे तो तीन सौ तीन आएगा, ठीक है। डिवाइडेड बाय नीचे सौ मल्टीप्लाइड बाय सौ मल्टीप्लाइड बाय सौ, हंड्रेड का क्यूब है यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। अगर मैं इसको नौ से मल्टीप्लाई कर दूं तो twenty seven into twenty seven हो जाएगा, यानी टू सेवन टू सेवन हो जाएगा। और साथ में इस डेसिमल को हटाने के लिए, इस डेसिमल को हटाने के लिए मुझे यहां से तीन जीरो की आवश्यकता होगी, तीन जीरो हट गए। अब ये टू सेवन टू सेवन जो है इसका तीन गुना है यहाँ पर, तो ये इसको, ये दोनों इसको मिलाकर तीन बार काटेंगे और यहाँ पर हजार छुपा हुआ है, मतलब तीन हजार रुपए जो है आपका प्रिंसिपल बन जाएगा, ठीक। तो ये जो सवाल का सही उत्तर है, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा और आप ये समझ पा रहे होंगे कि थ्री इयर्स का और टू इयर्स का जो सवाल होता है इन दोनों में डिफरेंस क्या है हमको निकालना है, ये आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सवाल में अब आपको पूछा जा रहा है कि अट्ठारह हजार रुपए के सम दिया हुआ है, जहां के दस परसेंट के हिसाब से आपको बताना है कंपाउंडेड एनुअली Difference between compound interest for third year and fourth year. अट्ठारह हजार रुपए की धनराशि पर दस प्रतिशत ब्याज की दर से जब आप चक्रवृद्धि ब्याज उधार लेते हैं तो तीसरे यानी कि तीसरे मतलब कि तीसरे वर्ष और चौथवें वर्ष के बीच में जो चक्रवृद्धि ब्याज है उसका अंतर क्या है आपको निकालना है। तो देखिए इस सवाल को अगेन आप टेबल से सॉल्व करेंगे, सबसे बढ़िया तरीका है कि पहले साल आपका जो interest मिलता है वो interest आपका दस परसेंट होता है इस पर, इसका दस परसेंट मतलब अट्ठारह सौ रुपया, ठीक। सेकेंड ईयर जो ब्याज आप दोगे वो यहाँ पर दस परसेंट इसका बढ़ाना होगा आपको, और दस परसेंट जैसे आप बढ़ाओगे तो इसका एक सौ अस्सी बढ़ाना होगा, यानी वन नाइन एट जीरो रुपया आपको देना होगा। तीसरे तीसरे साल की बात जब होगी तो इसका फिर से आपको कितना दस परसेंट बढ़ाना होगा। दस परसेंट बढ़ाने का मतलब वन नाइन एट जीरो का वन नाइन एट जोड़ देना, तो जैसे ही जोड़ोगे तो यहाँ पर आठ आएगा, यहाँ पर नौ प्लस आठ जोड़ने पर सत्रह आ रहा है, एक यहाँ पर एक्स्ट्रा आ जाएगा, एक प्लस यहाँ पर उन्नीस करो नौ करोगे मतलब ग्यारह यहाँ पर, और यहाँ से टू वन सेवन एट। अब देखिए फोर्थ ईयर का आपको ब्याज नहीं निकालना है, आपसे पूछ रहा था कि तीसरे और चौथवे वर्ष का डिफरेंस, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है आप इसमें दस परसेंट बढ़ाते ही तो हैं, दस परसेंट बढ़ाने से ही तो वैल्यू बनता है, और दस परसेंट किसका बढ़ा रहे हैं, तीसरे वर्ष का जो interest आया उसका बढ़ा रहे हैं, तो इसमें जो interest आया उसका दस परसेंट ही आंसर होगा, और इसका दस परसेंट मतलब यहां पर एक डेसिमल लग जाएगा दो सौ सत्रह दशमलव आठ, ठीक है, ये इस सवाल का सही उत्तर होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। इसके बाद यहां से मैं एक नेक्स्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस आपको मैं बताऊंगा, जो कि मैंने आपको सिंपल interest में भी वार्न किया था कि सेम पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस आपके compound interest में भी आता है, और जब compound interest में आता है तो कॉन्सेप्ट अलग होता है, सिंपल interest में जब आता है तो कॉन्सेप्ट अलग होता है। समझते हैं इसको कि इस पैटर्न ऑफ क्वेश्चन में क्या है। A sum of money becomes thirteen point eight four two eight two four times of itself in thirty years. In how many years it will become two point four times of itself? ठीक है, यहां पर धनराशि जो है वो आपके तीस वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतने गुने होती है, तो कितने वर्ष में यह धनराशि अपने दो दशमलव चार गुने हो जाएगी, तो इसका आंसर जो है वो सीधा का सीधा आपका दस साल होगा। कैसे मैंने बता दिया दस वर्ष होगा, उसके उसके लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपका समय लूंगा, तो उसको समझ लेते हैं कि यहाँ पर इस, इस तरीके के सवाल को कैसे सॉल्व करना है, मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। तो देखिए हमको क्या पता है, हमको पता है भाई अमाउंट का जो फॉर्मूला होता है ये होता है one plus R by hundred whole to the power of N, ठीक है, पी का। तो मैं ये मान लेता हूं कि यहां से आपका जो फैक्टर है अमाउंट जो है वो एक्स टाइम्स होता है पी का, टाइम जो है उसमें जो लगता है टाइम या टर्म जो है वो आपका लगता है यहां पर एन टाइम्स में, ठीक। तो यहां से आप इसको समझने की कोशिश करिए कि हमने सर्ड्स इंडाइसेस में एक फॉर्मूला देखा हुआ है कि ए के पावर एम के पावर एन जो होता है, इसका वैल्यू होता है ए के पावर एम एन।
या a के पावर n के पावर m जो होता है, इसका वैल्यू भी होता है a के पावर m n। मतलब कि आप यहां पर जब इसके पावर में कोई चीज को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो वैल्यू इसके पावर में चढ़ जाता है। यानी कि यहां से अगर आप पावर में कुछ भी यहां पर इस इसके होल पावर में कुछ आप लेंगे तो वो, वो चीज यहां पर इसके पावर में मल्टीप्लाई होती है। अब आप इस चीज को समझिए कि हम यहां पर जो फैक्टर ले रहे हैं ये फैक्टर x है और इस x के फैक्टर में पावर में कुछ चीज लगा हुआ है और ये पावर यहां पर क्या है, तो ये टाइम का पावर है। यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए यदि मैं इसमें इसके पावर के हेरफेर करूं, यानी कि इसमें मैं कुछ यहां पर स्क्वायर लगा दूं, अब ये स्क्वायर गया तो कहां गया, ये x है क्या, ये x इस फैक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जैसे ही मैं यहां पर पावर में कुछ चीज को यहां पर डबल कर दूं तो स्क्वायर करने का मतलब है कि यहां जो है इस पूरे में पावर में टू चढ़ जाना, मतलब टाइम जो हो जाएगा वो ट्वाइस एन हो जाएगा। बात समझ में आई? अगर मैं यहां पर इस फैक्टर का क्यूब करूं p का, तो यहां पर जो फैक्टर है वो थ्री टाइम्स एन हो जाएगा, यानी टाइम का तीन गुना हो जाएगा। ठीक, यही अगर मैं यहां से इस पावर को स्क्वायर रूट करूं x का p times, तो अब पावर जो है वो आधा हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर रूट का मतलब होता है पावर में आधा कर देना। और यदि मैं इसी फैक्टर का, ये जो फैक्टर आपको दिया हुआ है, इस फैक्टर का यदि मैं क्यूब रूट ले लूं, ठीक है, ये क्यूब रूट यदि मैं ले लूं तो यहां पर जो आपका पावर है वो n बटा थ्री हो जाएगा। इस चीज को आपको समझना होगा, क्योंकि आप पावर में क्यूब रूट कर रहे हैं, मतलब यहां पर एक तिहाई आप कर रहे हैं वर्गमूल में। जब आप तीन घात ले रहे हैं वर्गमूल में, तो यहां से आपका जो वैल्यू है करनी घात में अगर तीन है, मतलब पावर में आपका जो है घात में आपका एक तिहाई चढ़ जाता है। ठीक, तो टाइम जो है वो एक तिहाई हो जाएगा। इस चीज को आपको नोट बनाना है। सेम चीज वहां पे भी आया था सिंपल interest में, तो वहां पे एक फॉर्मूला हमने देखा था n one minus one divided by n one minus n two minus one is equal to T one by T two. यहां पर उसको लगाने की गलती मत करना क्योंकि ये compound interest है और यहां पर आपके पावर में चीजें चलती है टाइम। ठीक है, चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं उस फॉर्मूले में, उस क्वेश्चन में। अब देखिए इस सवाल में डायरेक्टली देखिए क्या दिया हुआ है। अमाउंट जो है वो आपके इतने गुना होता है। इस नंबर को देखते साथ आपको समझना होगा कि 2.4 का क्यूब है और ये हो रहा है कितने वर्ष में, थ्री इयर्स में, थर्टी इयर्स में। तो जब अमाउंट जो है आपका यहां पर क्यूब रूट हो रहा है, क्यूब रूट हो रहा है 2.4 के क्यूब का, तभी ना यहां पर 2.4 पी होगा। देखिए आपसे सवाल ये पूछ रहा है कि अब जब इतना था, ये क्या है भाई, ये है आपके 2.4 का क्यूब है और 2.4 का क्यूब जब पी का था तब 30 वर्ष लग रहे थे। अब आपसे बोल रहा है 2.4 टाइम्स कब होगा, घनमूल निकालना होगा। और जब घनमूल निकालोगे तो मतलब पावर में क्या किया, एक तिहाई किया, पावर में एक तिहाई किया तो जो 30 वर्ष लग रहे थे उसका भी एक तिहाई हो जाएगा, मतलब 10 वर्ष में काम हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है मैंने यहां पर 10 वर्ष क्यों किया। चलिए आपको बस यहां पर पता होना चाहिए कि 24 का क्यूब जो है वो 13,824 होता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
A sum of money placed at compound interest becomes 27 times of itself in 15 years. In 25 times, in 25 years it will becomes how many times? अगर कोई धनराशि जो है वो 15 वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतना 27 गुने हो जाती है तो 25 वर्ष में कितनी गुने हो जाएगी बताना है। तो अमाउंट जो है वो कितनी हुई, अमाउंट जो है वो कितनी हो गई, अमाउंट हो गई 27 टाइम्स प्रिंसिपल की, कितने वर्ष में, तो यहाँ 15 वर्ष में। अब आपसे पूछ रहा है भाई कि अगर मैं इसे 25 वर्ष करूँ तो बताइए अमाउंट का क्या हो जाएगा यहाँ पर। तो सिंपल सी बात है, पहले आप समझिए यहाँ पर 25 में जो फैक्टर मल्टीप्लाई है वो कितना है। यहाँ से जब आप इधर आना चाहते हैं, मतलब यहाँ पर मुझे 5/3 फैक्टर को मल्टीप्लाई करना होगा, तभी ना यहाँ पर वैल्यू आएगा, क्योंकि 15 में जब आप 5/3 मल्टीप्लाई करोगे तभी ये फैक्टर आता है। कैसे मैंने निकाला, 25 डिवाइडेड बाय 15 कर दीजिए, तभी तो 15 में इतना मल्टीप्लाई करने पर ना वैल्यू उतना बनेगा। मतलब यहाँ से आप जो फैक्टर मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो 5/3 है, मतलब इस फैक्टर में आपको क्या करना है, 27 के पावर में आपको 5/3 करना है, और 27 अपने आप में 3 का क्यूब है, 27 के अपने आप में 3 का क्यूब है, तो ये 3 और ये 3 कट जाएगा, मतलब ये 3 के घात में 5 होगा। जो वैल्यू है यहाँ से, जो 3 के घात में 5 का मतलब कितना होता है, तो 243 वैल्यू आ जाएगा इसका, प्रिंसिपल का 243 टाइम्स बनेगा ये, ठीक। तो इस 27 के फैक्टर में मैंने क्या किया, 5/3 कर लिया। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो मैं और सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक। तो अब मैं आपको इसको सिंपल तरीके से बताता हूं कि पहले आप इसको ऐसे देखिए कि 5 वर्ष में कितना होगा। अब जैसे ही मैं 5 वर्ष कह रहा हूं तो मैंने यहां पे क्या किया, मैंने 15 का यहां पर एक तिहाई किया कि नहीं किया, आपका जवाब होगा बिल्कुल। अगर मैंने इसका एक तिहाई किया मतलब यहां पर मुझे अमाउंट में इसका भी इसके घात में एक तिहाई करना होगा, 27 के घात एक तिहाई, और 27 के घात एक तिहाई मतलब कर, करना क्या है कि यहां इसका घनमूल लेना है, घनमूल लोगे तो ये थ्री पी बन जाएगा, क्लियर। अब यहां से जब मैं इधर आऊं तो अब मैं यहां पर देख रहा हूं कि मैंने इसका 5 गुना किया। अगर मैं इसका 5 गुना कर रहा हूं तो इस फैक्टर में 3 के घात में 5 करना होगा पी, और 3 के घात 5 यानी 243p, ठीक। तो अगर आप डायरेक्टली नहीं समझ पा रहे कि 5/3 फैक्टर कैसे आ रहा है तो आप स्टेप वाइज देख सकते हैं कि पहले एक तिहाई कर लो तो यहाँ 27 का घनमूल निकलेगा, 3 गुना होगा, और फिर यहाँ पर 5 गुना कर लीजिए 25 बन जाएगा, यानी 3 के घात में 5, तो ये 243 टाइम्स होगा, ठीक है। तो ये सेम सवाल आपके compound interest में बनता है, सेम सवाल आपके सिंपल interest में बनता है। अगर सेम सवाल आया और बताया नहीं गया कि सिंपल interest का है सवाल है कि compound interest का, तो आप इसको सिंपल interest से सॉल्व करिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, if a certain sum of money becomes 64 times of itself in sixty twenty seven years, in how much time it will become 512 times of itself. अगर कोई धनराशि 27 वर्ष में अपने 64 गुना होती है तो 512 गुना होने में कितना समय लेगी। तो सिंपल सी बात है कि अमाउंट जो है ये अपना 64 टाइम्स हो रही है पी का, कितने वर्ष में, तो 27 वर्ष में। आपको निकालना है कि अमाउंट अपने 512 गुना, पी का कितने वर्ष में होगी, यही निकालना है, ठीक। तो देखिए बहुत सिंपल से मैं आपको ये बात बताऊंगा। सबसे पहले तो आप देखिए ये जो है, ये वैल्यू जो है ये आपके आठ का स्क्वायर है। ये क्या है, आठ का स्क्वायर है। ये आपके आठ का स्क्वायर है कि नहीं है? ये क्या है, ये आठ का क्यूब है। तो देखिए आठ के स्क्वायर से क्यूब में डायरेक्टली तो नहीं जा सकते, या फिर आपको ये समझना होगा कि पावर में तीन बटा दो हो रहा है, इसका तीन बटा दो करके आप यहां से वैल्यू निकाल सकते हैं कि इसका वैल्यू जो फोर्टी पॉइंट फाइव आएगा। चलिए ठीक है, समझते हैं इसको। अगर मैं इसका स्क्वायर रूट निकालूं, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट निकालूं पी का, तो ये बन जाएगा एट पी। जैसे ही मैंने यहां पर स्क्वायर रूट किया तो स्क्वायर रूट करने पर वैल्यू इसका आधा हो जाता है, मतलब कि सत्ताईस का आधा, जो कि हो जाएगा तेरह दशमलव पांच। ठीक, यहां तक समझ में आ गई बात। अब यहां से अगर मुझे आठ का क्यूब यानी ये चाहिए तो मुझे आठ का क्यूब पी करना होगा। आठ का क्यूब पी मतलब कि पांच सौ बारह पी, और पांच सौ बारह पी जैसे ही मैंने किया तो मैंने यहां पर जब क्यूब किया हुआ है तो यहां पर तेरह दशमलव पांच का भी क्यूब होगा, मतलब ये थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन में वन पॉइंट फाइव और जोड़ दो तो फोर्टी पॉइंट फाइव, तो यहां से जो उत्तर है ये डी वाला ऑप्शन होगा। ठीक, डी ऑप्शन इस सवाल का सही उत्तर होगा। समझ में आ रहा है कि हमने यहां पर क्या किया, हमने पहले देखा कि आठ क्यूब में जाना है, ये तो आठ स्क्वायर का वैल्यू, तो पहले स्क्वायर रूट निकाल के आठ पी का वैल्यू निकाला, स्क्वायर रूट निकाला मतलब पावर में आधा किया तो इसका आधा होगा तेरह दशमलव पांच। और जब इसका क्यूब कर रहे हो तो यहाँ पांच सौ बारह होगा, तभी तो पांच सौ बारह टाइम्स पी का कब हो रहा है समझ में आएगा। और क्यूब करने का मतलब ये जो थर्टीन पॉइंट फाइव है इसमें तीन गुना कर देना, मतलब चालीस दशमलव पांच इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखिए ये सवाल कई बार मैंने आपको बताया है कि अगर 5.5 इयर्स में इतना हुआ और ग्यारह वर्ष में इतना हुआ तो आपसे पूछ रहा है कि अमाउंट कितना है। तो देखिए अमाउंट जो है आपके 5.5 इयर्स का दिया हुआ है और अमाउंट जो है ये 11 इयर्स का दिया हुआ है, तो कहीं ना कहीं अब अमाउंट जीरो इयर्स का जो होता है वही तो प्रिंसिपल होता है। ये वाला क्वेश्चन भी इसी के ऊपर ही बेस्ड है कि अगर यहाँ पे आठ हजार रुपए दिया हुआ है या फिर यहाँ पर सोलह सिक्सटी फोर हंड्रेड दिया हुआ है और यहाँ पे आठ हजार दिया हुआ है, तो दोनों का रेशियो यदि मैं निकालूं, ठीक है, दोनों का रेशियो यदि मैं निकालूं तो दो जीरो यहां से कट जाएंगे, दो जीरो यहां से कट जाएंगे, सोलह से काटोगे तो चार अनुपात पांच बन रहा है कि नहीं। तो जो यहां पर रेशियो एक टाइम पीरियड में बन गया, हर टाइम पीरियड में ये रिपीट होता है, Geometric progression यही कहता है, ठीक है ना। तो यहां पर जब हम ये कह रहे हैं कि अमाउंट अपना इतना गुना हो गया, अमाउंट अपने इतना गुना हो गया, तो यहां से अगर 5.5 इयर्स में जो रेशियो रहा होगा अगले 5.5 इयर्स में वही रेशियो होगा, तो 11 वर्ष में इतना रेशियो बन गया। मतलब पहले वाले 5.5 रेशियो में भी यहां पर four point five, four is to five होगा, तो पांच बराबर इतना है तो चार बराबर कितना आप निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा 6400 डिवाइडेड बाय पांच मल्टीप्लाइड बाय चार, तो पांच से इसको काटोगे तो यहां पर दो आ जाएगा, मतलब इसमें आठ गुना करना, आठ गुना करने का मतलब फाइव वन टू जीरो, ठीक है, फाइव वन टू जीरो जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, सी जो है सवाल का सही उत्तर यहां पर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक दो सवाल और लेता हूं मैं सेम पैटर्न वाला। तो यहां से आपको दिया हुआ है कि सम जो है वो अमाउंट इतना था चार वर्ष में, इतना था आठ वर्ष में, तो बारह वर्ष में कितना होगा। तो अमाउंट जो है वो चार वर्ष का दिया हुआ है, अमाउंट जो है आठ वर्ष का दिया हुआ है, अमाउंट आपका बारह वर्ष में पूछा है कि कितना होगा। तो चार वर्ष में कितना दिया हुआ है भाई, फोर्टी नाइन हंड्रेड, यहां से दिया हुआ है सेवन थ्री फाइव जीरो और आपसे बोल रहा है कि चार बारह वर्ष में कितना होगा। तो आप खुद ही देखिए कि यहां जो रेशियो बना वो कितना बना। यदि मैं इसे सात सत्तर से काटूं तो दो जीरो यहां से कट जाएंगे, सात से काटोगे तो यहां सत्तर आ रहा है और यहां पर एक सौ पांच आ रहा है। पैंतीस से काटूंगा तो यहां पे दो, यहां पे तीन आ रहा है, मतलब दो अनुपात तीन है वैल्यू। अगर ये दो अनुपात तीन है तो अगले दो वर्ष, अगले चार वर्ष में भी, क्योंकि यहां भी चार वर्ष है, यहां पे भी चार वर्ष है, तो अगले चार वर्ष में भी इसका अनुपात दो अनुपात तीन ही होगा। मतलब दो का वैल्यू इतना तो तीन का वैल्यू बताइए कितना होगा, ये हो जाएगा seven three five zero divided by two multiplied by three. Clear? तो सिंपल सी बात है, इस दो से इस जीरो को काटोगे तो यहां पर पांच आएगा, मतलब इसमें पंद्रह गुणे कर देना, पंद्रह गुणे करोगे तो पचहत्तर, पैंतालीस प्लस सात तो बावन, फिफ्टी टू, सात इंटू पंद्रह करोगे एक सौ पांच में पांच जोड़ोगे तो एक सौ दस आएगा, one double double one zero two five, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाए। ठीक है, क्लियर है? चलिए अब यहां से ये सवाल दिया हुआ है कि दो वर्ष में इतना है और पांच वर्ष में इतना है, तो आपको बताना है कि मूलधन क्या हुआ, ये ज्ञात करना है। तो सिंपल सी बात है कि अमाउंट जो है वो आपको दिया हुआ है दो वर्ष का, और अमाउंट जो दिया हुआ है आपको दिया हुआ है पांच वर्ष का, मतलब यहां पे तीन ईयर्स। और जब आप यहां से पीछे जाएंगे तो आपको दो वर्षों का अमाउंट पीछे जाकर प्रिंसिपल निकालने को कहा गया। अब आप खुद ही देखिए कि यहां जो रेशियो बन रहा है वो क्या है। यहां जो रेशियो बन रहा है वो आठ हजार का है और यहां जो है ये सत्ताईस हजार का है। तो अब जब आप इन दोनों को कट कर लेंगे, हजार से हजार कट हो जाएगा, तो यहां आठ अनुपात सत्ताईस बन रहा है। आठ अनुपात सत्ताईस का मतलब कितना हो गया, दो क्यूब अनुपात तीन क्यूब, मतलब टू इस टू थ्री बना कि नहीं बना। तो अगर मैं दो वर्षों की बात करूं तो अब इस फैक्टर को आप समझिए कि अगर यहां पे क्यूब हो रहा है जो कि तीन वर्ष में है, अगर ये क्यूब है जो कि तीन वर्ष में है, तो जब यहां पर दो वर्ष की बात होगी तो ये two square is to three square के रेशियो में रहेगा, क्योंकि सिंपल सी बात है जो भी फैक्टर है वो टाइम के हिसाब से चलता है। तो अगर यहाँ पे तीन बटा दो हो रहा है, थ्री बाय टू टाइम्स हो रहा है एक वर्ष में, तो यहां पर थ्री बाय टू टाइम्स दो वर्ष में इसका स्क्वायर होगा, यानी चार अनुपात नौ का रेशियो बनेगा यहाँ। मतलब देखिए अब जब प्रिंसिपल आपको निकालना है, ठीक है, तो मैं अब कुछ चीजों को यहां से हटा देता हूं, ठीक। तो अब इसका वैल्यू जो है वो नौ के बराबर है, इसका वैल्यू जो है वो नौ के बराबर है, मतलब ये जो अनुपात है ये चार अनुपात नौ का बनेगा, ठीक। फोर इस टू नाइन का रेशियो बनेगा, नाइन का वैल्यू इतना है तो चार का वैल्यू कितना होगा, तो ये हो जाएगा आठ हजार divided by nine multiplied by four. तो चार से मल्टीप्लाई करोगे तो बत्तीस बनेगा ये, थर्टी टू थाउजेंड, ठीक है। और मल्टीप्लाई डिवाइड बाय नाइन करना है तो थ्री टाइम्स सत्ताईस से जा रहा है, सत्ताईस के बाद पांच आया तो पांच बार जा रहा है पैंतालीस से, फिर पांच आया, फिर पांच बार जाएगा पैंतालीस से, फिर पांच आएगा, तो three five five point five five इस तरीके से वैल्यू रहेगा प्रिंसिपल का। क्लियर है?
तो देखिए ये वाली जो रूल है कि आपका अमाउंट जो है इक्वल टाइम पीरियड पे इक्वल रेशियोज बनाता है, तो अलग-अलग टाइम पीरियड आ गया। जैसे थ्री वाला रेशियो था तो two cube is to three cube का रेशियो बना रहा था, तो मैंने देखा कि भाई यहां पर थ्री है तो पावर यहां पर फैक्टर जो है वो क्यूब में था, तो जब दो वर्षों की बात हो रही है तो यहां पर पावर में टू चढ़ जाएगा। क्यों है वो? इसीलिए है क्योंकि आप यहां पर सर्ड्स एंड डाइसेस के हिसाब से इसका फॉर्मूला चलता है। ए के पावर एम के पावर एन जो है ए के पावर एम वन होता है। तो अगर हम टाइम के फैक्टर में कुछ भी हम ऊपर नीचे कर रहे हैं तो डायरेक्टली पावर में उसका इफेक्ट होता है। ठीक, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। चलिए अब इन कुछ बातों के साथ मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। ठीक है, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जो पार्ट वन वीडियो था उस पार्ट वन वीडियो में हमने जितनी भी चीजें सीखी, गोल्डन रेशियो सीखा, सक्सेसिव परसेंटेज अप्रोच सीखा, हमने रेशियो अप्रोच से सीखा कि कैसे सॉल्व करना है सवालों को, सारे अप्रोच कंबाइंड करके इस वीडियो में मैंने भरपूर मात्रा में आपको सवाल करवाए हैं और इन सवालों के जरिए आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हमको जो मेथड्स हमने पार्ट वन में सीखा उसको कैसे अप्लाई करना है। और मैं ये उम्मीद करता हूं कि अगर compound interest के ऊपर कोई भी सवाल आपसे पूछा जाए आपके एग्जाम में, वो डेफिनेटली आपसे सॉल्व होगा अगर आप इन दोनों वीडियो को पूरा शुरू से आखिरी तक अगर आपने देखा है। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। एक छोटा सा इंस्टॉलमेंट का पार्ट बचा हुआ है जो कि मैं आने वाले वीडियो में कवर कर लूंगा। चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।